सो हेलो बच्चा पार्टी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। Welcome to SSP, the finest and the easiest way to learn the concept, the channel and the place where you can feel the physics and then you realize that you are in इश्क मोहब्बत विद the subject. इससे पहले का लेक्चर आई होप आप लोगों ने देख लिया है। चैप्टर नंबर टू तक हमने दबंग बैच में समाप्ति कर रखी है, यानी चैप्टर वन और चैप्टर टू पूरा एनसीईआरटी का लाइन बाय लाइन आपका हो चुका है। जिन बच्चों ने नहीं देखा है, कमेंट में पिन किया हुआ वीडियो प्लेलिस्ट चेकआउट कर लो। दबंग बैच आपका पूरा का पूरा फिजिक्स का निचोड़ है बच्चा। आप जेई की तैयारी कर रहे हैं, NEET की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी स्टेट बोर्ड के विद्यार्थी हैं, सीबीएसई वालों के लिए तो स्पेशली वीडियो है ही। आपका पूरा एनसीईआरटी एकदम अच्छे से कवर हो जाएगा। खैर आज का चैप्टर आपका Current Electricity है, बहुत प्यारा चैप्टर है एंड अकेले इस Current Electricity से दस से बारह मार्क्स के आपके सीबीएसई बोर्ड नहीं, सत्रह से अठारह मार्क्स का first second and third chapter है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये चैप्टर। इस वीडियो को लास्ट तक देखना बच्चा लोग, मैं पूरी कोशिश करता हूँ, हमेशा दिल से पढ़ा रहा हूँ एंड uh, इस तरीके से पढ़ा रहा हूँ बच्चा कि आपको फिजिक्स के साथ प्यार हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। शर्त बस इतनी है, वीडियो को लास्ट तक देखा करिए, पूरा एनसीईआरटी का वर्ड है। Yes, in just one video the entire NCERT. नए हैं बच्चा लोग तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा and be a part of this beautiful family. Do not forget to press the bell icon as well. चलिए तो शुरुआत करते हैं। इससे पहले के लेक्चर्स का पूरा एनसीईआरटी सॉल्यूशन एंड सब कुछ कमेंट में पिन किया हुआ है। दबंग बैच के प्लेलिस्ट को फॉलो कर लो। तो आज हम देखेंगे Current Electricity. ठीक है बच्चा, सबसे पहले आपको पता है कि मैं हमेशा बताता हूँ कि आपके टेक्स्ट बुक में कौन-कौन से पॉइंट है, कितने मुद्दे हैं और उन तमाम मुद्दों को हम एक एक करके खत्म करेंगे, जान से मारेंगे। सबसे पहले इंट्रोडक्शन है, फिर इलेक्ट्रिक करंट है, इलेक्ट्रिक करंट्स इन कंडक्टर है, ओम्स लॉ है, drift of electrons and the origin of resistivity है, साथ ही साथ लिमिटेशन ऑफ ओम्स लॉ भी हमें देखना है। इसके साथ रेजिस्टिविटी ऑफ वेरियस मटेरियल्स, यहाँ से एमसीक्यूज आ सकते हैं, टेम्परेचर डिपेंडेंस ऑफ रेजिस्टिविटी है, electrical energy power, cells EMF internal resistance, cells in series and parallel. उसके बाद आपका आता है KVL and then at the end of the day Wheatstone bridge. काफ़ी लंबा चैप्टर है बट सेकंड चैप्टर से थोड़ा छोटा लग रहा है। वैसे ये चैप्टर अपने आप में बहुत खास हो जाता था। पहले की जो एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक थी उसमें काफ़ी सारे मुद्दे होते थे जो बच्चों को कम समझ में आते थे, पोटेंशियोमीटर, मीटर ब्रिज। लेकिन आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, अगर आप स्टेट बोर्ड के विद्यार्थी हो, आईएससी बोर्ड से हो, आपको ये टॉपिक अगर समझ में नहीं आते, चैनल पर सारे लेक्चर्स अवेलेबल हैं, आप खाली सर्च करिएगा पोटेंशियोमीटर, वो भी आपको मिल जाएगा, मीटर ब्रिज वो भी आपको मिल जाएगा। वैसे NEET के कंटेंट्स आ ही रहे हैं लगातार, लाइव पढ़ाता हूँ तो आप देखेंगे तो सब कुछ हो जाएगा। चलिए बच्चों तो स्टार्ट करते हैं। सियावर रामचंद्र की जय हो। Let's start with introduction. तो जैसा कि मैं पढ़ाते समय हमेशा कहता हूँ बच्चा लोग कि फिजिक्स को फील करने की आवश्यकता है, रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। आप फिजिक्स को समझ के करेंगे तो आपको फिजिक्स के साथ प्यार हो जाएगा। ठीक है, मेरे शब्दों को बहुत ध्यान से सुनिएगा, आपको सच में प्यार हो जाएगा फिजिक्स के साथ। हर एक चैप्टर का अपना एक थीम होता है और अगर आप उस थीम को अच्छे से फील कर ले जाओ तो पूरे जर्नी ऑफ द चैप्टर आपको बड़ा मजा आता है। चलिए इस चैप्टर की भी आत्मा से आपको रूबरू कराता हूँ थीम से। आपने सुना होगा आसमान स्काई, वहाँ से लाइटनिंग होते हुए, क्या चीज़ है ये? बिजली का गिरना, ऐसा सुनते हो आप, है ना? तो बिजली का गिरना एक तरीके से इलेक्ट्रिसिटी का ही बहुत बड़ा दिन है। पर ये सब हो कैसे रहा है? जैसे अब अगर आप टॉर्च को चलाते हो तो चलता है, घड़ी जो है वो बैटरी डाल देते हैं तो चलने लग जाता है, है ना? हीटर का नाम आपने सुना है। एंड अगर आप आज के डेट में अपनी लाइफ को इमेजिन करो इलेक्ट्रिसिटी के बगैर तो कुछ भी पॉसिबल ही नहीं है। ये लाइटिंग में मैं शूट कर पा रहा हूँ, लैपटॉप चार्ज हो जा रहा है, मोबाइल चार्ज हो रहा है, घड़ी आजकल ये भी चार्ज हो जा रही है, सब कुछ इलेक्ट्रिसिटी का ही then है। थोड़े पल के लिए भी हम अपनी लाइफ को बगैर इलेक्ट्रिसिटी के इमेजिन नहीं कर पाते। तो इसके पीछे का कारण कौन है? इसके पीछे का कारण जो जनक है वो पूरा का पूरा चार्ज है। आपने जो चैप्टर वन पढ़ा था बच्चा, चलिए यहाँ पर हम लिख देते हैं लाइटनिंग ताकि आपको आ, मिल जाए। अच्छा, एक और ख़ास बात, जो भी पढ़ाता हूँ, जो भी मैं लिखता हूँ, काफ़ी सुंदर नोट्स, एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी आपको बताता हूँ, कितने मार्क्स का पूछा जाता है वो भी बताता हूँ। तो यहाँ जो कुछ भी मैं लिख के पढ़ाता हूँ ये पूरा नोट्स आपको TELEGRAM में मिलता है, फ्री ऑफ कॉस्ट। TELEGRAM का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है बच्चों। तो TELEGRAM का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज्वाइन कर लीजिएगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। तो मैं कह रहा था जनक यानी कि दाता कौन है, तो वो है चार्ज। चैप्टर वन में आपने देखा कि चार्ज बच्चा रेस्ट मोड पर था, है ना। फिर चार्ज सडनली रेस्ट मोड था तो उसके हमने बड़ी सारी प्रॉपर्टी पढ़ी, हमने इसका इलेक्ट्रिक फील्ड ये वाला प्रॉपर्टी पढ़ा। चैप्टर टू में इसी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रॉकी भाई के अंदर हम एक गरुड़ा को लेके आ जाते हैं, ठीक है, गरुड़ा यानी कि क्यू नॉट। फिर इसकी मोशन को थोड़ा ऑब्जर्व करते हैं, तो जब ये मोशन करने लगता है इसके ऊपर फोर्स होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट एक तरीके से वर्क था, वर्क ही आपका क्या बन गया था, पोटेंशियल एनर्जी बन गया था। ये आपने अब तक चैप्टर वन और चैप्टर टू का पूरा थीम देखा। अब जानते हैं इस चैप्टर में क्या होगा। इस चैप्टर में बच्चा लोग चार्ज का मोशन होने वाला है। Yes, you heard me correct, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अब जो होगा वो चार्ज का पूरा मोशन होगा। अभी इससे पहले भी चार्ज का मोशन हुआ था, बट मोशन से आपने फोर्स और डिस्प्लेसमेंट को मल्टीप्लाई करके वर्क के बारे में समझ लिया। But right now what we will understand कि चार्ज अगर मूव कर रहा है तो क्या बनाएगा, तो ये बनाएगा धारा। हिंदी में समझिए तो और फील देता है ये धारा, पानी की धारा। उसी तरीके से चार्ज की धारा, इलेक्ट्रिक करंट। यानी इस पूरे चैप्टर का जो थीम है वो मात्र इतना सा है कि इस पूरे चैप्टर में चार्ज रेस्ट मोड पर नहीं है बॉस। अब चार्ज क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है एंड मैं इतना बेस्ट तरीके से आपको पढ़ाऊंगा बच्चा कि अगर ध्यान से सुन लेंगे ना तो आज के बाद आपको कभी भी इस चैप्टर में प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। तो चलिए, this is all about introduction. Now you have to keep this sentence in your mind कि चार्ज हमेशा क्या होता है, रेस्ट मोड पर होता है। और रेस्ट मोड पर इससे पहले हमने पढ़ा था, तो माफ़ी चाहेंगे कुछ लोग बार बार दरवाज़ा खोल देते हैं तो दिल से बोल रहा हूँ बच्चा तो डिस्टर्बेंस फील होता है, लेकिन बिल्कुल हमारे चेहरे को देखेंगे आप तो डिस्टर्बेंस नहीं होगा, आपको एकदम फील आएगा।
तो इस चैप्टर में क्या होने वाला है बच्चा लोग, चार्ज मूव करने वाला है, ठीक है, उसी को हम बोलेंगे इलेक्ट्रिक करंट। अब बनता कैसे है, क्या फॉर्मूला है, वैसे ही समझते हो। लाइटिंग में भी यही होता है, स्काई के अंदर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स, आयोनोस्फीयर का नाम आप सुने हो तो ये डिचकियाँ डिचकियाँ सारी चीज़ें होती हैं, है ना, विल अंडरस्टैंड स्लोली। चलिए अब आते हैं इलेक्ट्रिक करंट। अब यहाँ से आ जाता है पूरा का पूरा फॉर्मूला। इसको थोड़ा फील करने के लिए अगर मैं आपको एनसीईआरटी का टेक्स्ट बुक दिखाऊँ तो बड़ी अजीब अजीब सी बातें लिखी हैं, हमें उन पर नहीं जाना है क्योंकि हम पूरा निचोड़ करेंगे एकदम बढ़िया से, और ऐसे आपको बताऊंगा कि आपको पूरी बातें समझ में बढ़िया से आ जाएंगी, ठीक है। चलो तो अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक करंट की। जरा देखिए ध्यान से बच्चा, ये जो चार्ज है वो तो रहता है एक कंडक्टर में ही है ना, कंडक्टर और इंसुलेटर तो आपको पढ़ाया जा चुका है। ये प्लस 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 और इन्हीं प्लस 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 के बीच में फंसे होते हैं हमारे प्यारे से इलेक्ट्रॉन, और ये बेचारे इलेक्ट्रॉन करते क्या रहते हैं, मोशन करते रहते हैं, लेकिन अपने आप नहीं करते, थोड़ा बहुत अगर करते भी हैं तो उनकी वजह से करंट जीरो होता है। अब बेसिकली होता क्या है, करंट को बनाने के लिए हमें देना पड़ता है यहाँ पे एक सोर्स, इसी सोर्स को हम सेल बोलेंगे आगे, इतना तो बेसिक आप जानते ही हो। इसको हम क्या कहते हैं, बैटरी कहते हैं। इसके बगैर तो कंडक्टर के अंदर से करंट चलना नामुमकिन है। तो बच्चा जैसे ही यहाँ पर सोर्स आ जाता है, ये सोर्स करता क्या है, बेसिकली इन इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर फोर्स लगाने का काम करता है। बिकॉज देखिए बैटरी का ये टर्मिनल प्लस है, ये माइनस है, ये प्लस है, ये माइनस है, तो ये प्लस और माइनस अपने आसपास क्या जनरेट कर देता है, that is electric field, right. जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करता है, आपने चैप्टर वन में पढ़ा था कि electric field is a kind of भाई लोगों का इलाका, यानी कि वो चार्ज पर क्या करेगा, फोर्स लगाएगा। तो these electrons will experience the force, और फिर ये इलेक्ट्रॉन का क्या होना स्टार्ट हो जाता है, मोशन, यानी चार्ज क्या करने लग गए, मोशन में आ गए। और जैसे ही चार्ज मोशन में आ गए बच्चा, तो इसी चीज को समझने के लिए कि चार्ज चल रहा है कंडक्टर में कितना चल रहा है, कितना झटका लगेगा, करंट मतलब तरीके से झटका समझिए, उसी को हम बोलते हैं करंट। और करंट का जो फॉर्मूला बनाया जाता है कि कितने चार्ज चले कितने समय में, चार्ज को रिप्रेजेंट आप क्यू से कर दीजिए, समय को टी से कर दीजिए, तो I is equal to Q by T, charge motion में है और इसी को हम कहते हैं करंट। डेफिनेशन आप अपने नोटबुक में लिख सकते हैं, ध्यान से सुनिए। Rate of flow of charge through conductor, किसी भी कंडक्टर से जो रेट है, दर, हिंदी में कहते हैं दर, चलने की दर, जैसे रफ्तार होता है ना 20 किलोमीटर प्रति, प्रति घंटे की रफ्तार से, यानी एक घंटे में इतना, तो एक घंटे में इतने चार्ज चले गए। अच्छा, अब इसका यूनिट जो होता है इसको मापते कैसे, यूनिट मतलब मापना, तो इसका जो यूनिट होता है एम्पियर होता है, कैपिटल ए से रिप्रेजेंट करते हैं। और अगर आप फॉर्मूले को ध्यान से देखो तो फॉर्मूले को देख करके क्या समझ में आता है, कूलम पर सेकेंड। इसका मतलब हुआ एक सेकेंड में इतने कूलम। अब आप बताइए कि अगर मैं कहता हूँ एक एक एम्पियर की करंट और मैं आपको कहता हूँ एक हज़ार एम्पियर की करंट आपके शरीर में प्राण कौन निकाल सकता है? मैं आपके बॉडी में से टच कर दूं करंट, जी जी जी, एक एम्पियर और एक हज़ार एम्पियर, भाई साहब एक एम्पियर में कितना हुआ? एक एम्पियर का मतलब हुआ कि एक सेकेंड में एक ही चार्ज जा रहा है, एक कूलम, और एक हज़ार का मतलब हुआ एक सेकेंड में एक हज़ार तुम्हारे जो बॉडी से चार्ज चले गए। अब इतना सारा चार्ज अगर जाता है तो बॉडी को झटका लगना जायज़ सी बात होती है, है ना। तो एम्पियर बेसिकली आपको फील करने की आवश्यकता है। अब लोग ऐसे पढ़ लेते हैं एम्पियर इज द यूनिट, लेकिन try to feel it. Ampere का मतलब होता है यूनिट, मतलब कितने, उसको मापेंगे कैसे। तो एक एम्पियर है उसकी अलग वैल्यू है, दस एम्पियर है उसका अलग महत्व है। तो इस तरीके से करंट को डिफाइन किया गया कि I is equal to Q by T। But एक सवाल यहाँ मन में उठना चाहिए कि करंट के इक्वेशन में समय आ क्यों रहा है? क्योंकि बेसिकली हम तो कहते हैं ना कि चार्ज चल रहा है तो वो करंट बना रहा है, चार्ज का फ्लो करंट, पानी की धारा करंट, बट समय क्यों आ रहा है? जब जब चार्ज आपका करंट है तो समय आ क्यों रहा है? ये बिल्कुल वो बात हो गई कि अगर आप बीमार हो और आप किसी हॉस्पिटल में जाते हो, आपको दो डॉक्टर मिलते हैं, एक डॉक्टर कहता है कि आपके शरीर में मैं ग्लूकोज का बाटला चढ़ाऊंगा, बीमार होने पर ग्लूकोज का बाटला चढ़ाया जाता है। लेकिन एक डॉक्टर एक सेकंड में दस मिलीलीटर, सौ मिलीलीटर मान लीजिए, सौ मिलीलीटर एक सेकंड में चढ़ाने की बात करता है। वहीं एक बंदा है सौ मिलीलीटर एक घंटे में चढ़ाने की बात करता है। तो ग्लूकोज की मात्रा दोनों में सेम है, quantity is same, but look at the time, एक सेकंड में सौ मिलीलीटर इंजेक्ट कर दे रहा है आपकी बॉडी में, और एक एक घंटे तक जा रहा है, ऐसे टपक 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 टपक, बेसिकली ऐसे ही होता है, टपक टपक, एक साथ नहीं मार देते हैं। तो इम्पैक्ट ऑफ ग्लूकोज अलग अलग हो जाता है अगर समय अलग अलग हो जाए। उसी तरीके से सौ कूलम चार्ज एक सेकंड में तुम्हारी बॉडी से पास हो और सौ कूलम्ब चार्ज एक घंटे में तुम्हारी बॉडी से पास हो तो तुम सर्वाइव कर जाओगे। एक घंटे में धीरे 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 चार्ज आ रहा है, झटका लगेगा, है ना, लेकिन प्राण बच जाएंगे। लेकिन अगर एक सेकंड में पास हो तो प्राण निकलने के चांसेस होते हैं। So this is the very important point why time is there in the equation of current. आप अपने आप को थोड़ा सा फील करके यहाँ पर समझने की कोशिश करिए कि क्यों समय इंपॉर्टेंट है, क्योंकि समय का यहाँ बहुत बड़ा रोल है। समय ही डिसाइड करता है कि इस करंट का इम्पैक्ट कैसा होगा, रेट ऑफ चार्ज का इम्पैक्ट कैसा होगा। यहाँ से बच्चा आपके सीबीएसई में, आपके जेई में, आपके बोर्ड्स एग्जामिनेशन में, नीट में, हर जगह पर थोड़ा थोड़ा अब अच्छी वाली फिजिक्स भी ऐड करते जाता है। किताब का तो इतना पॉइंट हो ही जाता है, लेकिन आपको पता है कंपटीशन का टाइम है, तो अब सवाल और पूछे जाते हैं। तो यहाँ से ना करंट को दो हिस्सों में तोड़ा जाता है। एक होता है एवरेज करंट। आई होप आप मेरे से इलेवेंथ पढ़ चुके हो, नहीं पढ़े हो तो पढ़ लेना बच्चा लोग, सारे लेक्चर्स पढ़े हैं। और एक होता है इंस्टेंटेनियस करंट। ये दो अलग अलग करंट को डिफाइन करा गया। एवरेज करंट को बोला गया भैया I is equal to delta Q by delta T, और इंस्टेंटेनियस करंट को बोला गया बाबू लोग I बराबर में D Q by D T. क्या आप दोनों में डिफरेंस समझ पा रहे हो? एक एवरेज वैल्यू देगा इस कंडक्टर के अंदर, एवरेज वैल्यू कि मैं बोल रहा हूँ पाँच सेकेंड से दस सेकेंड, तक कितनी करंट चली, और मैं बोलता हूँ एग्जैक्ट ढाई सेकंड पे कितनी करंट चली। So there is a difference. जब मैं कहता हूँ पाँच सेकंड से दस सेकंड तक कितनी करंट चली, वो मेरी एक एवरेज वैल्यू है। एवरेज कभी भी आपको एग्जैक्ट वैल्यू नहीं देता, लेकिन जो इंस्टेंटेनियस है वो आपको एग्जैक्ट वैल्यू देता है। जैसे मैं कहता हूँ यार दो सेकंड में कितना, तीन सेकंड में कितना, it's just like average speed and instantaneous speed, दोनों में डिफरेंस क्या है, डिफरेंशिएशन का है। अब यहाँ पर हम इसको क्या लिख सकते हैं, क्यू एफ माइनस में क्यू आई अपॉन में टी एफ माइनस में टी आई, और ये तो आपका डिफरेंशिएशन है, तो यहाँ हम लिख देते हैं differentiation of Q with respect to time. तो बिल्कुल ऐसे ही आप साथ साथ में नोट बनाते चलिए, आप जो लिखेंगे वो भी और जो मैं यहाँ लिख रहा हूँ वो दोनों मिल जाएगा, तो आपके पास एक बढ़िया से शानदार नोट बन जाएगी। अब इसका एक एक एग्जाम्पल ले लेते हैं तो और अच्छे से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं कि इनके क्वेश्चन कैसे आते हैं आपके Board Exam में। यहाँ से क्वेश्चन दो से तीन मार्क्स का बनता है बच्चा। तो देखिए जैसे मान लीजिए कि आपको चार्ज दिया है three T square plus four T plus four, so t is equal to zero second, two T is equal to two second, हमें निकालना है करंट। और ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, same equation at time t is equal to four second पर करंट। अब आपको सबसे पहले ये वेरीफाई करना होता है कि इनमें से कौन आपका डिफरेंशिएशन वाला करंट है इंस्टेंटेनियस और कौन आपका एवरेज है। साफ साफ पता चल रहा है, जहां पर डबल टाइम हो वो आपका एवरेज है, जहां सिंगल टाइम हो वो आपका क्या है, इंस्टेंटेनियस है। तो जहां पर एवरेज हो तो आपको सबसे पहले फाइनल चार्ज निकालना है। कैसे निकालेंगे फाइनल चार्ज? तो हम चार्ज के इक्वेशन में टाइम की फाइनल वैल्यू रख देंगे, ये फाइनल वैल्यू है। तो दो का स्क्वायर चार तिहाई बारह हो गया, प्लस आठ प्लस चार, सही है, आठ चार बारह बारह चौबीस कूलम, ये मिल गया मुझे फाइनल चार्ज। अब मैं इनिशियल निकालूंगा कैसे, जीरो सेकेंड रख के, ये जीरो ये जीरो बचा चार, चार कूलम। अब I average का फॉर्मूला है delta Q by delta T बच्चा, यानी कि क्यू एफ माइनस में क्यू आई अपॉन में बच्चों टी एफ माइनस में टी आई। ये डेल्टा का मतलब चेंज होता है, तो क्यू एफ की वैल्यू कितनी है, देखिए चौबीस है, तो चौबीस माइनस में चार डिवाइडेड बाई टू, यानी बीस बटे दो, यानी कि दस एम्पियर खत्म। वहीं अगर यहाँ हम देखें तो यहाँ हमें डिफ्रेंशिएशन करना था, कैसे पता चल रहा है, सिंगल टाइम है, तो डिफ्रेंशिएशन का क्या रूल है, पावर को फॉरवर्ड कर दीजिए, पावर में से घटा दीजिए, तो सिक्सटी हो गया, टू में से वन जाएगा तो वन का कोई मतलब है नहीं लिखने का, प्लस फोर्टी का डिफ्रेंशिएशन ओनली फोर और फोर तो कांस्टेंट है तो zero. And at the end what you have to do, just place the value of time in this equation. Time कितना है बच्चा, चार, तो छः चौके चौबीस और चार कितना हो गया, अट्ठाईस ampere. So this is all about current.
That's it. तो ये एग्जाम्पल्स आप समझते चले जाइए, जहाँ जहाँ पर आपके टेक्स्ट बुक में एग्जाम्पल है वो तो हम करेंगे, लेकिन कुछ अच्छे अच्छे प्रॉब्लम्स भी जहाँ मुझे लगता है कि इससे आपको और अच्छे से समझ में आएगा वो भी मैं ऐड ऑन करते जाऊँगा। अगले पोर्शन पर चलते हैं। अब हमें समझना है electric currents in the conductor, कि कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक करंट कैसे फ्लो करता है। आइए देखते हैं इसे भी। तो बच्चा करंट कैसे कंडक्टर के अंदर फ्लो करता है उसके लिए हम एक बार फिर से कंडक्टर बना लेते हैं, जैसे अभी थोड़ी देर पहले समझे थे, वही कहानी को सिर्फ रिपीट करना है। किताब को पढ़ोगे, ये देखिए आपके सामने टेक्स्ट बुक भी ओपन कर देता हूँ, तो ये पूरे टेक्स्ट बुक में वही कहानी है जिसको मैं आपको एकदम निचोड़ एकदम प्यारे तरीके से एक्सप्लेन कर दूंगा, आपको पूरा मज़ा आ जाएगा, ठीक है। फिर ये लाइन आपको देखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, उसका पूरा निचोड़ एकदम मस्त एक एक पॉइंट समझाता हूँ। तो जैसे ये कंडक्टर है, तो कंडक्टर के अंदर होता क्या है, वैसे करंट अलग अलग तरीके के हो सकते हैं, लेकिन आपके टेक्स्ट बुक में जो है वो सॉलिड कंडक्टर के थ्रू चलने वाले करंट के बारे में डिस्कशन है अभी फिलहाल। और इसके अंदर कौन है, इलेक्ट्रॉन्स है। जरा सोच के देखिए बच्चा, ये इलेक्ट्रॉन कर क्या रहे हैं, डांस कर रहे हैं क्या? तो इलेक्ट्रॉन का नेचर ही ऐसा होता है रैंडम मोशन करने का हमेशा, क्योंकि वो फंसा है किसके बीच में, प्लस प्लस के बीच में। So it will always do a random motion. So if it is doing a random motion, तो अभी तो थोड़ी देर पहले हमने ये सीखा था कि अगर इलेक्ट्रॉन रैंडम मोशन कर रहा है, बट मोशन कर रहा है, तो तो वो करंट बनाएगा। यही तो सीखा हमने कि चार्ज अगर चलेगा तो करंट बनाता है। तो भैया अगर यहाँ पर चार्ज चल रहा है, भले रैंडम कैसा भी चल रहा है, तो करंट तो बना रहा है। तो बच्चा लेकिन जो इससे बनने वाला नेट करंट है वो आपका क्या है, जीरो है। कोई समझा सकता है जीरो क्यों है? चलिए यही चीज़ मैं आपको देता हूँ, कमेंट करके बताइए। वैसे नॉर्मली टेक्स्ट बुक में लिख दिया है कि initially if there is no electric field, मतलब कि यहाँ पर कोई प्रेजेंस नहीं है इलेक्ट्रिक फील्ड का। इन शॉर्ट अगर मैंने इसे किसी बैटरी के साथ नहीं जोड़ा है, है ना, यहाँ पर कोई प्लस माइनस नहीं दिया है बच्चा, तो बैटरी में कोई इलेक्ट्रिक, यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड प्लस से माइनस की तरफ आता है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर फोर्स लगाता है, जैसा कि आपको समझाया था। But we are saying in the absence of electric field, ठीक है, absence of electric field, this electrons are performing a random motion, so the current they are creating but the net current is zero. Why this is zero? ठीक है, इसका आंसर आपको कमेंट में देना है। चलिए दीजिए, जल्दी से दे दिए, ईमानदारी दिखाइए। अब मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए करंट तभी बन पाता है जब सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स एक दिशा में मूव करें। If the electrons are performing in a same direction then only they can make a current. क्योंकि क्या होता है बच्चा, ऐसे समझिए एक चींटी है, चींटी नॉट चिट्टी, रोबोट वाला चिट्टी नहीं, चींटी है। चींटियों का कभी आपने वो देखा है, जब वो दीवार से कहीं से ऐसे चलती रहती हैं तो वो एक लाइन में चलती हैं, एक भी चींटी इधर उधर हो जाती है तो उसके बाद सारी चींटियां इधर उधर हो जाती हैं। हालांकि चींटी का करंट से लेना देना कोई नहीं है, but that way you can imagine कि करंट तभी बन पाएगा जब सब लोग एक यूनिफॉर्म डायरेक्शन में हो। अगर उनमें से एक भी इधर उधर रैंडम होता है, दबाक, करंट नहीं बन पाता। करंट तभी बनेगा जब हम एक डायरेक्शन की बात करेंगे, क्योंकि अगर इलेक्ट्रॉन रैंडम मोशन कर रहा है तो जितना वो राइट में जा रहा है उतना ही वो लेफ्ट में जा रहा है, जितना वो ऊपर जा रहा है उतना ही नीचे जा रहा है, जितना इधर जा रहा है क्रॉस में उतना ही इधर जा रहा है। तो नेट कितना हुआ भाई? जीरो, क्योंकि एक प्लस हुआ और दूसरा क्या हो गया? Minus zero. So I net क्या होता है? जीरो कब? जब हम कोई बैटरी नहीं दे रहे हैं तब। लेकिन इसी कंडक्टर में करंट तभी फ्लो होता है जब आप ये क्या लगा देते हो? बैटरी। यानी कि अब हम बात करते हैं प्रेजेंस ऑफ बैटरी। अब बैटरी के आ जाते ही बच्चा कौन पावरफुल हो जाता है? अपना रॉकी भाई, बोले तो इलेक्ट्रिक फील्ड, है ना। ये थ्योरी यहाँ से लिखने को नहीं आएगा, बट समझने के लिए एक भी पॉइंट आपका एनसीईआरटी का नहीं छूटेगा, छूटेगा, तो ध्यान से सुनना। जहाँ लिखने को आएगा मैं बताऊंगा इतने मार्क्स का आता है। पेज नंबर थर्टी एटी, एटी टू पर है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया। इलेक्ट्रिक फील्ड करता क्या है बच्चा? फोर्स लगाता है। कैसा फोर्स लगाता है? ई बराबर F upon Q, so F is equal to E into capital E. तो ये जो है आपके इलेक्ट्रॉन्स पर, चार्ज पर फोर्स लगाता है, जिससे ये वाला इलेक्ट्रॉन बैटरी के प्लस की तरफ आ जाता है और ये वाला इलेक्ट्रॉन बैटरी के प्लस की तरफ आ जाता है। फिर धीरे धीरे ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ऐसे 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 करते बैटरी के कहाँ जाते हैं? प्लस पे। बट जो करंट का डायरेक्शन बताया जाता है वो हमेशा बैटरी के प्लस से निकल करके कहाँ जाता है? बैटरी के माइनस में। इस चीज़ को बहुत ध्यान से फील करिएगा सर, ये तो बड़ी अजीब बात हो गई। देखो इलेक्ट्रॉन का direction, electron direction is always opposite to that current, opposite of current, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर साइन कैसा होता है? माइनस होता है। अगर हम इलेक्ट्रॉन को चलता हुआ इमेजिन करें तो इलेक्ट्रॉन जिस दिशा में चल रहा है धारा हमेशा उसके अपोजिट दिशा में चलती है। इसको फील करने के लिए एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपको समझाता हूँ। मान लीजिए आप मूवी देखने गए, कोई भी मूवी अभी जो लेटेस्ट चल रही है उसी को देखने आप गए हैं, कोई भी मूवी समझ लीजिए, ठीक है। अब आप उस मूवी को देखने गए, एक लाइन में आपके पांच दोस्त बैठे हुए हैं और आप सब के सब खुद को इलेक्ट्रॉन इमेजिन करिए, पांच दोस्त। ये आपका मूवी ख़त्म हुआ, ये पूरी सीट है जहाँ पर आप सब लोग बैठे हैं और ये एग्जिट का वो है, बराबर, एग्जिट जहाँ से निकलने वाले, मूवी ख़त्म। तो सबसे पहले ये वाला इलेक्ट्रॉन उठेगा, जैसे ही इलेक्ट्रॉन उठेगा यहाँ पर एक सीट खाली हो जाएगी। फिर उसके बाद ये वाला इलेक्ट्रॉन उठेगा, भाई यार तू गया, मैं तेरा दोस्त हूँ, मैं भी आ रहा हूँ। फिर उसके बाद ये वाला उठेगा, फिर ये वाला उठेगा, फिर ये वाला उठेगा। अब जरा इस चीज़ को थोड़ा सा फास्ट स्पीड में समझिए, स्पीड को बढ़ा करके। जितने तेजी से इलेक्ट्रॉन इधर प्लस की तरफ जा रहा है उतनी तेजी से सीट वैकेंट इधर हो रही है।
फील करें, इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है लेकिन सीट खाली इधर होते जा रही है, तो ये जो सीट खाली हो रही है ना, this is the direction of current. और हमेशा इलेक्ट्रॉन के अपोजिट डायरेक्शन में करंट होता है, लेकिन अगर मैं ऐसा मान लूँ, जो कि पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि जो प्लस होता है ना, प्लस चार्ज, उसकी मोबिलिटी इतनी अच्छी नहीं होती। वैसे भी प्रोटॉन प्लस चार्ज होता है और उसका मास one point six ten to minus twenty seven K G होता है, उसको चलाना इतना आसान नहीं होता, वो न्यूक्लियस में बाउंडेड होता है। लेकिन बहुत सारे लोग शुरुआत में जब पढ़ते हैं तो बच्चे ये कंफ्यूज होते हैं कि सर इलेक्ट्रॉन को क्यों चला रहे हो, प्लस को भी चला लो। वैसे ही लैटिस पॉइंट पर होते हैं फिक्स, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा आपने lattice structure, plus never moves, वो अपनी जगह पर फिक्स होते हैं। लेकिन फिर भी फिजिक्स में समझाने के लिए अगर हम ऐसा सोचें कि प्लस चल रहा है तो, तो प्रोटॉन की डायरेक्शन हमेशा करंट की डायरेक्शन में ही मानी जाएगी। ऐसे सवाल NEET में, जेई में ऐसे बहुत कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि if the current is moving और the current is running due to the positive charge, then what happens to the direction of current and then charge. तो proton direction is equal to current direction. अब आपको अच्छे से बात समझ में आया होगा कि किसी भी कंडक्टर के अंदर अगर करंट चल रहा है इलेक्ट्रॉन की वजह से तो उसकी दिशा क्या है, और अगर प्रोटॉन की वजह से चल रहा है तो उसकी दिशा क्या है। आपको ये दोनों पॉइंट्स अच्छे से नोट डाउन कर लेना चाहिए, ठीक है। और कैसे करंट चलता है, तो एक्सटर्नल सोर्स के थ्रू ही चलता है। जब तक आप बैटरी नहीं लगाइएगा पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन रैंडम मोशन कर भी रहा है तो नेट करंट आपकी क्या हो जा रही है, जीरो हो जा रही है। क्यों नेट करंट जीरो हो जा रही है? बिकॉज जितना राइट साइड उतना left side, so there is no impact. अब जैसे मैं अगर चल रहा हूँ, ठीक है, मैं चल रहा हूँ तो मेरा इम्पैक्ट तभी दिखेगा जब मैं लगातार एक डायरेक्शन में चल रहा हूँ। मैं रैंडम चल रहा हूँ तो फिर क्या पता चलेगा। Same happens with current as well. So to get the correct value of current, it is very important criteria that all the electrons or all the charges must move in the same direction. ठीक है, तो ये हो गया आपका करंट कैसे फ्लो करता है कंडक्टर में। बाकी आप टेक्स्ट बुक में कुछ लाइन पढ़ेंगे तो वहाँ इलेक्ट्रोलाइट करके एक वर्ड होगा कि जैसे सॉल्यूशन होता है, तो maybe you have seen this in your chemistry as well. Electrolyte is a kind of solution just like NaCl, H2SO4, 2H plus plus and then SO4 2 minus. तो एक जो होता है एनोड बन जाता है और एक कैथोड हो जाता है, पानी के संपर्क में आते ही इनका आयनाइजेशन हो जाता है। तो वो जो सॉल्यूशन है वो it will act like a battery. तो यहाँ पर जो हम डायरेक्ट बैटरी बोल रहे हैं वो एक सॉल्यूशन की तरह काम करेगा, फिक्र ना करिए। अभी आगे जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे तो एक अलग से सेल वाला टॉपिक ही है जहाँ पर हम वो केमिकल्स के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन आपकी किताब में इसी पॉइंट पर थोड़ा सा पॉइंट लिखा हुआ है तो उसके एक बार रीड करोगे तो पता चल जाएगा, ठीक है। वैसे ये बहुत खास है, no need to go with the NCERT का बकैती। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे Ohm's law. Very very important Ohm's law. और बच्चा इसको आप सिर्फ रटते हो पर इसको फील करने की आवश्यकता है। बाबा ओम ने एक नियम दिया था, जब ये नियम दिया था तो कैसे नियम आया होगा, जरा उस नियम के ऊपर एक बार गौर फरमाते हैं।
मान लीजिए बाबा ओहम जब एक्सपेरिमेंट कर रहे होंगे तब वो एक बैटरी लिए 10 वोल्टेज का और एक बैटरी लिए 1000 वोल्टेज का। When he try to touch 10 voltage का battery, he will experience less, less झटका। But just imagine when he is going to touch 1000 voltage battery, the more झटका। यहाँ से एक कॉन्सेप्ट समझ पड़ता है, the more potential difference, the more voltage will give you, the more voltage will give you the more झटका। Here the, uh, the concept or the terms झटका will tell you the value of current which is passing through your body, and your body is also kind of conductor यार, है ना। तो किसी भी कंडक्टर में से कितना करंट फ्लो कर रहा है वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आपने उस कंडक्टर में कितना पोटेंशियल डिफरेंस लगाया है, यानी कितना वोल्टेज का डिफरेंस लगाया है। जितना ज़्यादा वोल्टेज होगा करंट भी उतना ही ज़्यादा होगा। ठीक है बच्चा, तो ओहम्स लॉ की साहब की बात से अगर हम चलें तो ये जो सिंबल है ये रेजिस्टेंस का सिंबल होता है, ये आपका बैटरी का सिंबल लगातार आप देखते आ रहे हो, और ये चल रहा है करंट। मान लीजिए कि ये एक पॉइंट है ए कंडक्टर में और ये पॉइंट है बी, तो आपको यहाँ पर स्टेटमेंट याद होना चाहिए, रट्टा नहीं मारना है, समझना है। Potential difference between any two point of the conductor मैं लिख भी देता हूँ, चलो। Potential difference between any two points of conductor is always proportional to, proportional का मतलब क्या है, फील करता है, प्रोपोर्शनल मतलब एक को बढ़ाओगे दूसरा ही बढ़ेगा, एक को घटाओगे तो दूसरा भी घटेगा। So potential difference between any two point of conductor is always proportional to current passing through in it, उसमें से पास होने वाले करंट के बराबर होता है, current passing through in it. ठीक है, तो ये आपका हो गया स्टेटमेंट। अब अगर स्टेटमेंट पता चल गया तो चलो इक्वेशन बनाते हैं। तो देखिए, तो V बराबर में V प्रोपोर्शनल में I, पोटेंशियल डिफरेंस को हम किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, V से, V प्रोपोर्शनल टू I। तो बच्चा जैसे ही प्रोपोर्शनलिटी हटता है यहाँ पर एक कांस्टेंट आ जाता है R। हियर ये जो R है आपका, इसको रेजिस्टेंस बोलते हैं। टेंथ में आपने सुना होगा, अभी थोड़ा फील करवाता हूँ। रेजिस्टेंस एक तरह से अपोजिशन है करंट का, और ये डिपेंड करता है कि आप मटेरियल कौन सा यूज कर रहे हो। कंडक्टर है तो वो बहुत अच्छा कंडक्टर होगा तो करंट को पास करेगा, उसमें अपोजिशन कम होगा। लेकिन अगर इंसुलेटर है तो वो अपोज बहुत ज़्यादा करेगा, उसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होगा। नॉर्मल भाषा में रेजिस्टेंस क्या है? It is the characteristic of the material which will tell you the opposition offered by the conductor.
यानी कि रेजिस्टेंस एक ऐसी पैरामीटर है, एक ऐसी क्वांटिटी है फिजिक्स में जो ये बताती है कि ये मटेरियल करंट का कितना अपोज करने वाला है। मैं कहता हूँ मेरे पास दो तार है, दो वायर है, एक वायर का रेजिस्टेंस 10 है, दूसरे का 100 है, तो 100 से करंट कम चलेगा क्योंकि उसकी वैल्यू ज़्यादा है, वो अपोजिशन ज़्यादा कर रहा है, और 10 से करंट कम चलेगा क्योंकि वो अपोजिशन कम करेगा, सॉरी 10 से करंट ज़्यादा जाएगा क्योंकि वो अपोजिशन कम करेगा। समझ गए? ठीक है, तो it's basically that kind of feel जहाँ पर आप रेजिस्टेंस का एक्चुअल मतलब समझ पा रहे हो। तो R is basically resistance. So formula क्या हो गया, V is equal to I times of R. तो आर का मतलब हमें क्या समझ में आया बच्चा लोग, that is a resistance that opposes the current. जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी करंट उतना अपोजिशन फील करेगा, जितनी कम वैल्यू होगी करंट अपोजिशन कम फील करेगा। And this is the symbol of that. यहाँ से एक बहुत ही प्यारी सी बात पूछता हूँ, ठीक है, आर इज इक्वल टू हो गया वी बाई आई. इसका यूनिट सोचते हैं, इसका यूनिट होगा वोल्ट पर एम्पियर। पर एक साइंटिस्ट थे यार बच्चा लोग, जिसकी याद में इनका नाम पड़ गया, यूनिट पड़ गया ओहम। इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, 10वीं कक्षा की फिजिक्स में भी आपने ये सब देखा होगा। यूनिट होता है ओम, ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, वोल्ट पर एम्पियर होता है। बट यहाँ पर एक बहुत इंटरेस्टिंग मुद्दा ये है, अरे घड़ी चमक रही है हमारी, वाह। यहाँ पर इंटरेस्टिंग मुद्दा ये है कि do you really think that R depends on voltage and current? पहली बार पढ़ने वाले बच्चे अगर ऐसा सोचते हैं कि हाँ sir R is equal to V by I है तो ऑब्वियसली वोल्टेज पे डिपेंड करेगा, आई पे भी डिपेंड करेगा सर, मैं वोल्टेज को मैं चेंज करूँगा सर तो आर चेंज होगा, करंट को चेंज करूँगा सर तो आर चेंज होगा। पर थोड़ा डीप डाइव करके सोचिए, it's a constant value, it never depends on voltage and current. क्योंकि यहाँ से जो आप वोल्टेज चेंज करते हो तो वोल्टेज के साथ डायरेक्ट रिलेशन है आई का। वोल्टेज जैसे ही चेंज करोगे आई भी चेंज हो जाएगा, और ऐसे चेंज होगा कि इनका रेशियो हमेशा कांस्टेंट आएगा। You will perform a very good experiment Ohm's law in your physics lab. आप uh, करेंगे, अभी आपके टीचर्स कराएंगे, बट स्कूलों की दशा तो ख़राब हो चुकी है, टीचर्स कराते नहीं ढंग से प्रैक्टिकल, बट आप ये प्रैक्टिकल करना, वोल्टमीटर लेना, एक एमीटर लेना, वोल्टेज चेंज करना, करंट चेंज करना, you will see every time the voltage and current का रेशियो इज सेम। वो इसलिए सेम आ रहा है because resistance never depends on voltage and current, because ultimately what happens when you increase the value of voltage the current increase, और when you decrease the voltage current decreases. ये बिल्कुल वो बात हो गई कि जब मैं 10 वोल्टेज कर रहा हूँ करंट मेरा 2 है, दस बटे दो पाँच हुआ, फिर uh, मैंने वोल्टेज 20 किया तो करंट मेरा 4 हो गया, तो बीस बटे चार भी अभी भी कितना हुआ, 5 हुआ। तो रेजिस्टेंस हर बार क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा। तो ये कभी भी इस बात पे डिपेंड नहीं करता वोल्टेज और करंट कितना है। बट प्रैक्टिकली ये देखा गया बच्चा लोग, from practical practical observation, प्रैक्टिकल करते गए साइंटिस्ट लोग और फिर प्रैक्टिकल करते करते उनको एक ऑब्जर्वेशन मिला और फिर वो रिजल्ट दुनिया के सामने आया कि बेसिकली ये जो रेजिस्टेंस होता है वो मटेरियल के लेंथ और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया पर डिपेंड करता है। जब हम इसको कंबाइन कर देते हैं तो R proportional to L upon A हो जाता है। ये चीज़ क्या बता रहा है कि अगर आप लेंथ बढ़ाइएगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, अगर आप एरिया बढ़ाइएगा तो रेजिस्टेंस आपका क्या होगा, घट जाएगा। क्योंकि एरिया के बढ़ने पर रेजिस्टेंस घट रहा है, लेंथ के बढ़ने पर बढ़ रहा है, इसलिए proportional to L upon A है। एंड ये मैं नहीं बता रहा हूँ, ये प्रैक्टिकल ऑब्जर्वेशन से आया। अभी अगले सेक्शन में आपको पता चलेगा ये इक्वेशन आ कहाँ से रहा है, ठीक है। अभी प्रैक्टिकल ऑब्जर्वेशन से है कि भैया लेंथ ज़्यादा था तो रेजिस्टेंस देखा ज़्यादा हो गया, एरिया ज़्यादा था तो देखा रेजिस्टेंस कम हो गया, ठीक है। तो जैसे ही प्रोपोर्शनलिटी यहाँ पर भी हटाएंगे बच्चा तो एक अगेन कांस्टेंट टर्म आता है और यहाँ पर जो कांस्टेंट टर्म आएगा here this constant term rho, इसे रो से रो कहते हैं और इसका मतलब होता है रेजिस्टिविटी, अ स्पेसिफिक रेजिस्टेंस और the special value of resistance. ये इंटरनल प्रॉपर्टी पर डिपेंड करता है, किसी भी मटेरियल के इंटरनल प्रॉपर्टी पे जो चीज डिपेंड करे वो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस होता है, स्पेशल रेजिस्टेंस होता है या रेजिस्टिविटी होता है। ध्यान से तीनों शब्द लिख लीजिए, स्पेशल रेजिस्टेंस, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी, सारे के सारे शब्द एक ही हैं। और ये किस बात पर डिपेंड करता है? Rho always depends on internal property of the material. अब इंटरनल प्रॉपर्टी का क्या मतलब है कि मतलब मटेरियल में क्या मसाला है, मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स है, कितने मॉलिक्यूल्स है, अंदर टेम्परेचर बढ़ने पर क्या हो रहा है, ये सब बात पर डिपेंड करता है। तो it, it, it always depends on internal property of material. लेकिन बच्चा लोग जो आपका कैपिटल आर है that always depends, always depends on external factor और एक्सटर्नल प्रॉपर्टी और dimension, I can say always depends on dimension. ये लिख दीजिए, ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। डायमेंशन का मतलब लंबाई कितनी है, एरिया कितनी है। आप देख रहे हैं कि लंबाई बढ़ा रहा हूँ तो रेजिस्टेंस बढ़ रहा है, एरिया बढ़ा रहा हूँ तो रेजिस्टेंस घट रहा है। तो आर किस बात पर डिपेंड करता है? डायमेंशन वहाँ पे। और तुम्हारा रेजिस्टिविटी किस बात पर डिपेंड करता है? इंटरनल प्रॉपर्टी पे, कि अंदर कितने मॉलिक्यूल्स हैं, अंदर टेम्परेचर बढ़ने पर क्या हो रहा है, वो सारी चीज़ अभी हम समझेंगे। तो ठीक है, अब रेजिस्टिविटी का यूनिट देखिए क्या होगा। तो इसका जो यूनिट होता है ये सब एमसीक्यू में आ सकता है। तो ओम, इसका ओम मीटर स्क्वायर पर ये, तो फिर ये आपका हो गया ओम इंटू मीटर। फिर से ओम मीटर का स्क्वायर अपॉन मीटर लेंथ था, कट गया, तो फिर आपका ओम इंटू मीटर हो गया। सो प्रैक्टिकल ऑब्जर्वेशन से हमें ये समझ में आया। Now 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 अब जो आपका क्वेश्चन है वो टू मार्क्स में है। टू मार्क्स में एक थ्योरी के तरीके से पूछा गया है कि what is the relation between current density and resistivity. ठीक है, ये जो भी आप पढ़ रहे हो ये ऐसे पूछ लेगा ओम्स लॉ, तो आपको ये डायग्राम बनाना है, ये लिखना है, उसके बाद ये सारी बातें यहाँ तक करके आप छोड़ दीजिए, यहाँ तक करके छोड़ दीजिए। अब ये अलग से एक क्वेश्चन है दो मार्क्स का, आपके टेक्स्ट बुक में भी दिया है, ये पेज नंबर इस पर ही है, आप देखिएगा मिलेगा तिरासी तिरासी एटी थ्री पेज नंबर पर। क्वेश्चन ये है what is the relation between current density and resistivity. Sir ये नया वर्ड आ रहा है करंट डेंसिटी, अभी डिफाइन करते हैं। Now from Ohm's law, क्या है Ohm's law? V is equal to I times of R, यही है, ठीक है सर। V बराबर I और R का क्या फॉर्मूला हमने देखा, रो एल अपॉन ए। बच्चों आपने सेकेंड चैप्टर में देखा था relation of V in terms of E and D, capacitance, V बराबर ई डी, याद आया? तो हम V के जगह पर लिख सकते हैं E इंटू डी, डिस्टेंस है, डिस्टेंस के जगह पर मैं लेंथ कर देता हूँ, और फिर ये हो गया I रो एल अपॉन में ए, क्योंकि दोनों साइड लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड पर लेंथ ही है, तो ये लेंथ से लेंथ कटेगा बच्चा, और ये जो आई बाई ए होता है उसी को जे से रिप्रेजेंट किया जाता है, और हेयर यानी यहाँ पर ये जो जे दिख रहा है आपको, इसे करंट डेंसिटी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? करंट डेंसिटी कहते हैं। करंट डेंसिटी की और दो तीन चीज़ें बताऊंगा, आप उसे नोट करेंगे। तो this is the relation between current density and then resistivity. E बराबर जे इंटू रो। दस हमें क्या मिल गया? ई बराबर J into rho. Now one upon rho is equal to sigma, और सिग्मा को बच्चा कहा जाता है कंडक्टिविटी। रेजिस्टिविटी का ठीक उल्टा कंडक्टिविटी। कौन सा मटेरियल कितना अच्छा करंट को पास कर रहा है वो कंडक्टिविटी है, कौन सा मटेरियल किसी को कितना अपोज कर रहा है वो उसकी रेजिस्टिविटी है, करेक्ट। तो यही इक्वेशन आपका चेंज हो जाएगा जे बाई सिग्मा में, एंड दस जे बराबर सिग्मा इंटू ई। 2018 में ये आपके सीबीएसई के अंदर पूछा गया है, आपके टेक्स्ट बुक का ही सवाल था, बट टेक्स्ट बुक सही से नहीं पढ़ते कुछ जो बच्चे, फिर उनको समझ में नहीं आता क्या पूछा है। अब थोड़ा इसको फील कर लेते हैं कंडक्टिविटी एंड रेजिस्टिविटी को। कंडक्टिविटी क्या है? कंडक्टर, उसकी कंडक्टिविटी बहुत अच्छी होगी। इंसुलेटर, उसकी रेजिस्टिविटी बहुत अच्छी होगी, नाम से पता चल रहा है। रेजिस्टिविटी करंट का अपोज कर रहा है, कंडक्टिविटी करंट को पास कर रहा है। तो कंडक्टर कंडक्टर इसीलिए है क्योंकि उसकी कंडक्टिविटी बहुत अच्छी है। जिस मटेरियल का कंडक्टिविटी बहुत अच्छा होगा उसकी रेजिस्टिविटी बहुत खराब होगी। कैसे कहा मैंने? Because sigma is equal to one upon rho है, कंडक्टिविटी इंक्रीजेस रेजिस्टिविटी डिक्रीजेस, और कंडक्टिविटी डिक्रीजेस रेजिस्टिविटी इंक्रीजेस। और ये सारे के सारे बात, कंडक्टिविटी, रेजिस्टिविटी, ये सब किस पर डिपेंड कर रहे हैं बच्चा लोग? इंटरनल प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल पर, जो अभी हम समझेंगे मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन से, ड्रिफ्ट मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन से। आई होप आपका ये सेगमेंट पूरा क्लियर होगा। आप इसको अच्छे से स्क्रीनशॉट ले, लेते रहिए एंड स्क्रीनशॉट लेकर के इंस्टाग्राम पर टैग करिए हमको। चलिए इंस्टाग्राम पर अगर आप फोटो लेके डालने वाले हैं तो हम एक स्माइल देते हैं। जल्दी करो, अच्छा लग नकली वाली हंसी है, रिच क्या ले लिए हटा, इंस्टाग्राम टैग करना sachin sir physics. चलो ऑल राइट, सो अब आगे बढ़ते हैं। अब आता है drift of electrons and origin of resistivity. अब यही देखेंगे ओरिजिन ऑफ रेजिस्टिविटी कैसे आया। बट उससे पहले मैं आपको कुछ भी बोलूँ, सबसे पहले मैं आपको ये कहना चाहूँगा, ये वाला टॉपिक गारंटेड क्वेश्चन CBSE का है, गारंटेड हर साल आता है, गारंटेड है बच्चा लोग। थ्री मार्क्स में भी आता है और फाइव मार्क्स में भी आता है, ठीक है। डेरिवेशन ऑफ ड्रिफ्ट स्पीड और फिर ड्रिफ्ट स्पीड का डेरिवेशन करके रेजिस्टिविटी और कंडक्टिविटी को निकालना, यानी यहाँ पर तीन चीज़ आप निकाल सकते हो, J, sigma and then rho. ये आता ही आता है हर बार, इन तीनों में से या तो तीनों दे देगा पाँच मार्क्स में, या तो कोई भी दो देता है तीन मार्क्स में। सवाल ऐसे ही पूछेगा, explain the drift motion of the electrons and derive the formula of current density with respect to with with respect to resistivity और कंडक्टिविटी, यानी कि जे निकालो in terms of conductivity and resistivity. ध्यान से समझना, और यहीं से आपको पता चलेगा कि कैसे हमने कहा था कि ये इंटरनल प्रॉपर्टी पर मैटर डिपेंड करता है आपका रेजिस्टिविटी, ठीक है। बट सबसे पहले ये ड्रिफ्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या है वो समझते हैं। तो एक बार फिर से हम कंडक्टर को बनाने का प्रयास करते हैं। बनाने का प्रयास क्या करेंगे बच्चा लोग, दुनिया में हर चीज़ प्रयास से ही तो निर्भर करती है। तो ये हो गया आपका कंडक्टर। हमने थोड़ी देर पहले देखा कि किसी भी कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन शुरुआत में बैटरी के बगैर रैंडम मोशन करते हैं, लेकिन करंट नहीं बना पाते। अगर करंट को बनाई बनाना ही है आपको तो इलेक्ट्रॉनों को दौड़ाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक्सटर्नल सोर्स देना पड़ेगा। एक्सटर्नल सोर्स मतलब बैटरी। तो ये बैटरी प्लस एंड माइनस तुरंत क्या करती है, एक झट से इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट कर देती है। सुनिएगा ध्यान से, इस इलेक्ट्रिक फील्ड के इम्पैक्ट में ये इलेक्ट्रॉन मोशन करने लगता है। जब ये इलेक्ट्रॉन मोशन कर रहा है तो क्या ये किसी भी प्लस आयन के साथ टकरा भी रहा होगा? आंसर है यस, क्योंकि सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स नहीं है किसी भी कंडक्टर में। Try to feel this point बच्चा। In a conductor we are saying there is free electrons. It doesn't mean that there is only free electrons, because free electrons comes from the atom. The atom who releases the electron becomes plus, correct or not? Yes sir. So if we are saying that in a conductor there is only electron, it's a wrong statement. If there is a free electron, that means there is 100% plus as well. वो lattice structure वाली बात. So there is also plus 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 ions which are fixed at some points, जिसे हम lattice point कहते हैं। अब हो क्या रहा है कि जैसे ही ये इलेक्ट्रिक फील्ड ने जन्म लिया because of this source, because of this source बच्चा लोग, This electric field exerts the force on the electrons, and because of this force this electron will try to move. During the motion it will experience a collision. तो क्या टक्कर के बाद ये मर जाएगा? नहीं। ये बिल्कुल वो बात हो गई कि भोलेनाथ आपको लगातार आशीर्वाद देते जा रहे हैं कि चल बेटा जिंदगी में बाधाएं आते रहेंगी, तू आगे बढ़ते रहेगा। जब तक यहाँ पर बैटरी है तब तक हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड रॉकी भाई है। जितने देर तक रॉकी भाई है उतने देर तक ये इलेक्ट्रॉन भले किसी भी प्लस के साथ टकराए फिर उठ के खड़ा हो जाएगा, because of this electric field, because it this electric field continuous exerts the force on the charges. आजा, तू गिर रहा है तो भी आजा। Are you getting my point? Now try to feel this point. So because of this electric field, what happens? This electron continuous uh, this electron continuously experience the drift speed or the drift velocity. अब ड्रिफ्ट का हिंदी समझो तो ज़्यादा फील आता है, धक्का खाने वाला स्पीड महसूस कर रहा है, हाँ, घसीटते हुए घसीटते हुए घसीटते हुए। क्यों घसीटा रहा है लगातार? क्योंकि उसे फोर्स लग रहा है। कौन लगा रहा है? इलेक्ट्रिक फील्ड लगा रहा है। इमेजिन इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, बैटरी नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, फोर्स नहीं है, तो इलेक्ट्रॉन एक बार टकरा के मर जाएगा। Random motion, net current zero. But current बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन को इतनी प्रताड़ना झेलनी पड़ती है कि वो लगातार टकरा रहा है, अपनी एनर्जी लॉस कर रहा है और बाद में उसको फिर से इलेक्ट्रिक फील्ड एनर्जी दे रहा है, खींच रहा है। तो ये पूरा प्रोसेस होता है और इसी प्रोसेस के टाइम पे जो इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी में चेंज आता है, उस वेलोसिटी में आने वाले चेंज एक्सीलरेट एक्सीलरेट हुआ, वेलोसिटी में आने वाला जो चेंज है वही उसका ड्रिफ्ट वेलोसिटी है। ड्रिफ्ट वर्ड आ जा आ गया मतलब कि बैटरी के साथ आपने कनेक्शन रखा है। तो आप सिंपल भाषा में अपने नोटबुक में जॉट डाउन करिए, नोट डाउन करिए। ये सलोनी सिंह मैम जॉट डाउन बोलते हैं, पता नहीं इसका क्या मतलब है, नोट डाउन कर लीजिए। तो in the presence of battery the velocity gained by the electron is known as drift velocity and that's it. इससे प्यारा डेफिनेशन नहीं हो सकता। Do not try to become, वो थ्री इडियट में था ना यार, क्या नाम था उसका, Chatur Ramalingan, try to become Ranchhod Das Chanchad. रट्टा मत मारी डेफिनेशन को, समझिए ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या है। ड्रिफ्ट वेलोसिटी मतलब ड्रिफ्ट मतलब बैटरी आ गई, बैटरी खींच रही है इसलिए ड्रिफ्ट आ रहा है, है ना यार, सिंपल सी बात है। So the velocity gained by the electron under the influence of the battery is known as a drift velocity. रटो मत, फील कर लो, है ना, ऐसा, ठीक है। अब थोड़े फॉर्मूले पर बात करते हैं। चलिए, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आया, इलेक्ट्रिक फील्ड ने फोर्स लगाया। As per the definition of electric field is equal to F upon Q. Electron की बात कर रहे हैं तो क्यू की जगह ई कर देते हैं। So F is equal to E into capital E. एक और बात कहूँगा बच्चा, आप बोलोगे किताब में माइनस माइनस लिया, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे करके आओगे एग्जाम में, आपको पूरे में से पूरा मार्क्स मिलेगा। इनफैक्ट ये ज़्यादा एग्जामिनर को समझ में आता है, है ना, पूरा बिल्कुल आप यही कर सकते हो जो मैं यहाँ बता रहा हूँ, बिल्कुल यही करना आप। सो ये हो गया, फोर्स लग गया। अब from the Newton second law of motion, न्यूटन के सेकेंड लॉ ऑफ मोशन से हम कह सकते हैं F is equal to m times of E, यानी यहाँ रखेंगे हम mass into acceleration E into E। तो एक्सीलरेशन क्या हो गया, ई ई अपॉन में m, ई ई अपॉन में m। और एक्सीलरेशन का मतलब क्या है, वेलोसिटी में आने वाला चेंज। इनिशियल वेलोसिटी जीरो मान लो, तो फाइनल वेलोसिटी आपकी वी डी अपॉन में टी, और ये ई कैपिटल ई अपॉन में एम। वी डी मतलब ड्रिफ्ट वेलोसिटी। आपको एक चीज़ नोटिस करने में मज़ा आ रहा होगा कि यार इस आदमी ने टी को नॉर्मल टी ना बना करके अजीब सा बनाया टॉर्क के जैसा। Is it a torque? No, it's a time, but it's a very special time. Let me tell you how. यहाँ पे ये जो टाउ है ना बच्चा, इसको नॉर्मल टाइम नहीं कहते, इसको कहते हैं रिलैक्सेशन टाइम। हिंदी में होता है विश्रांति काल। सर हिंदी भी आपको आती क्या? यस, भारत माता की जय बच्चा लोग। शुरुआती समय में सबसे पहले अपने करियर के 2013 में, 2011 में हिंदी मीडियम के विद्यार्थी को ही पढ़ाते थे, जिसमें से आप में से बहुत सारे बच्चों को पूरा प्योर हिंदी मीडियम में पढ़ना है। कमेंट करिए, मेहनत करेंगे। तो टी है आपका रिलैक्सेशन टाइम। क्यों खास हो गया और क्या इसका महत्व है वो समझते हैं। ज़रा इस प्लस को देखिए बच्चा, किसी भी पॉजिटिव आयन को सोचिए, जस्ट इमेजिन करिए पॉजिटिव आयन है कंडक्टर के अंदर और ये एक इलेक्ट्रॉन है। इस पॉजिटिव आयन के साथ इस इलेक्ट्रॉन के टकराने के कितने चांसेस हैं अगर बाहर से बैटरी लगी है तो? You will answer and you will tell sir maximum chances है, we don't know. हम क्या प्रेडिक्ट कर सकते हैं? नहीं। हम क्या एग्जैक्ट आंसर दे सकते हैं? नहीं। प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि हाँ यार इलेक्ट्रॉन टकरा रहा है, ठीक है। तो किसी भी पॉजिटिव आयन के साथ इलेक्ट्रॉन एटलीस्ट दो बार तो टकराया होगा। तो two back to back collision का average time, it is the average time of two back to back collision of electron with the positive ion is known as relaxation time. अब इसे रटो मत, फिर से फील कर लो, सोचो कि रिलैक्सेशन टाइम क्या है। रिलैक्सेशन टाइम का मतलब हुआ किसी भी एक पॉजिटिव आयन के साथ इलेक्ट्रॉन के दो बैक टू बैक टक्कर का एवरेज टाइम, मतलब पहली बार टकराया दस सेकंड, फिर चला गया, वही फिर आया टकराया, फिर पाँच सेकंड लिया, तो साढ़े सात सेकंड, दस पाँच पंद्रह divide by two, seven point five second is consider to be a relaxation time. But ये जो वैल्यू है ना वो एक कन्वीनियंट वैल्यू है, चला लेने वाली वैल्यू। रियलिटी में अंदर क्या हो रहा है कोई नहीं बता सकता, लेकिन with lot of experiment, with some mathematics formula of physics, धीरे धीरे पता चला कि अच्छा ये जो सोचा गया वो बहुत सही है, क्योंकि अभी हम दो तीन थियोरेटिकल पॉइंट्स पर जाएंगे जो प्रैक्टिकली समझेंगे और फिर हम समझ पाएंगे हाँ this plays a very important role, जो अभी आपको इक्वेशन में पता भी चलेगा। देखिए तो टाउ समझ में आ गया, रिलैक्सेशन टाइम। अगर आप नोट कर रहे हैं तो ये लिख लीजिए, मैं बोल देता हूँ बच्चा, it is the time taken by the electron The average of time taken by the electron to collide with any positive ion. ठीक है, किसी भी पॉजिटिव आयन के साथ टक्कर जो इलेक्ट्रॉन की हो रही है उसका जो एवरेज है उसी को हम रिलैक्सेशन टाइम बोल रहे हैं। थोड़ा बहुत इधर उधर होगा तो पहले जो बोला वो भी लिख सकते हो, हर बार बोलोगे तो अलग अलग आएगा बिकॉज रट्टा नहीं मारा। तो चलिए रिलैक्सेशन टाइम हमने यहाँ पर डिफाइन कर लिया। अब जरा इसका इंपॉर्टेंस देखते हैं, very very important important point. आप ये लिखोगे तो एग्जामिनर को भी बहुत अच्छा लगेगा। मान लीजिए आपके पास में कंडक्टर है और आप उस कंडक्टर का टेम्परेचर लगातार बढ़ा रहे हो। एक कंडक्टर है, आप उसका टेम्परेचर बढ़ा रहे हो, तो उसका ड्रिफ्ट स्पीड क्या होगा? चार ऑप्शन, घटेगा, बढ़ेगा, सॉरी बढ़ेगा, घटेगा, कांस्टेंट है, और इनमें से कुछ नहीं कह सकते, कांट से एनीथिंग। इसका आंसर बच्चा कमेंट सेक्शन में दीजिए। If you are a true S S P N my बच्चा party, then please answer this question. मैं आगे तो आंसर दे दूंगा, बट आप पहले वीडियो को रोक करके आंसर दीजिए। कंडक्टर को टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, कंडक्टर का टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, सो स्पीड बढ़ रहा है, घट रहा है, कांस्टेंट है, या कुछ नहीं कह सकते। आप ज़रा समझिए how this tau plays a very important role. Imagine करिए कि ये कंडक्टर है, फील करता है, इलेक्ट्रॉन उसके अंदर शांति से चल रहा है एक ही डायरेक्शन में because of this battery. Now what happens, we are increasing the temperature. Temperature increase करते ही उस इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा मिल जाती है, वो पागल हो जाता है, अभी यार मेरे को एनर्जी मिल रही कहीं से, तो वाइब्रेट होने लगता है, डिस्टर्बेंस हो गया, यूनिफॉर्म मोशन। तो अगर यहाँ से आपने टेम्परेचर दिया, इलेक्ट्रॉन एनर्जी लिया, वो वाइब्रेट बहुत होगा क्योंकि यहाँ से इसको हीट से एनर्जी मिल रही है as per the formula three by two K B T. This formula you have seen in class eleventh, नहीं सुना तो याद करो, three by two K B T, temperature मिलते इंटरनल एनर्जी बढ़ जाती है। तो पहले किसी भी एक पॉजिटिव आयन के साथ इस कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रॉन ऐसे टकरा रहा होगा, we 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 we, it's a slow process. पर suddenly what happens when we increases the temperature, collision fast हो गया। बच्चा कोलिजन जैसे ही फास्ट हो गया, किसी भी पॉजिटिव आयन के साथ इलेक्ट्रॉन के टकराने के समय घट गई, बढ़ी नहीं, घट गई। कोलिजन फास्ट हुआ है पर टाइम कम हो गया ना, देखो टाइम कम हो गया। पहले ऐसे हो रहा था, टाइम ज़्यादा लग रहा था, चार सेकेंड, तीन सेकेंड, तीन सेकेंड, दो सेकेंड, ढाई सेकेंड, अभी जीरो पॉइंट समथिंग सेकेंड गिर का रहा है। हाँ सॉरी बच्चा। तो हो हो क्या रहा है यहाँ पर, लगातार टेम्परेचर के बढ़ने से कोलिजन बढ़ता है, कोलिजन ज़्यादा होता है, वाइब्रेशन ज़्यादा होता है, तो समय घट जाता है। और अगर समय घट जाएगा बच्चा तो स्पीड भी आपका डिक्रीज होगा, यानी कि आपका आंसर है decreases. This is the biggest reason how why this tau plays a very important role. तो ये आपको समझ पड़ा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ये तो हमने देख लिया, वीडी आ चुका है, लेकिन अभी बहुत लंबा जाना है, अभी इसी वीडी के साथ हमें जे रो और सिग्मा तक पहुंचना है। तो आइए अब इसको अटेंड करने के लिए एक बार फिर से कंडक्टर बनाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है बच्चा, इसे बहुत ध्यान से देखिएगा। एक ये डेरिवेशन और आगे तीन और डेरिवेशन आएंगे, फिर ये चैप्टर का सारा डेरिवेशन खत्म होगा। इंपॉर्टेंट है। तो आप कंडक्टर बनाए हैं, एक बार फिर से बनाते हैं, उसको थोड़ा सा डीप डाइव करते हैं। ये कंडक्टर हमने बनाया, इस कंडक्टर का ना ये क्रॉस सेक्शन एरिया लीजिए। क्रॉस सेक्शन एरिया मतलब आपने सिर्फ समझा कि यार एक भाग लिया मैंने कंडक्टर का, ये मेरा दूसरा भाग है। यहाँ से जितने समय में जितने चार्ज अंदर घुस रहे हैं, बिकॉज चार्ज का तो कंजर्वेशन होता है ना, ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि चार्ज अगर सौ घुस रहे हैं तो फिर नब्बे हो जाएंगे, करंट उस हिसाब से चेंज होगा, लेकिन चार्ज कंजर्व रहता है, जितने चार्ज आए उतने ही चार्ज जाएंगे भी। तो मान लीजिए कि डेल्टा टी समय में चार्जेस यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र हुए, ठीक है, कितने चार्जेस, डेल्टा क्यू, कितने समय में, डेल्टा टी समय में। इस डिपार्टमेंट की क्रॉस सेक्शन की जो एरिया है वो ए है, वॉल्यूम इसका वी है, और इसके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, कैपिटल एन है। सारी टर्मिनोलॉजी को अच्छे से लिखिए। A is the area of cross section, V is the volume of that conductor, capital N is the number of the electrons, this delta T time taken by the electrons to cross one section to another, and delta Q is the amount of charge. Okay, now बच्चा अगर यहाँ से यहाँ तक जाने में हम ड्रिफ्ट स्पीड का फॉर्मूला यूज़ करें तो ड्रिफ्ट स्पीड या वेलोसिटी कह दीजिए, तो स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। चलो यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ है बच्चा उसको मैं एल कहता हूँ, तो मेरे लिए एल हो गया वी डी डेल्टा टी। क्यों निकाल रहे हैं हम एल? क्योंकि अगर मुझे एल पता चल गया ना, I can easily get the value of volume of this. तो जो वॉल्यूम है जहां से इलेक्ट्रॉन पास हो रहा है वो है L B and then H. Breadth into height को हम एरिया कह सकते हैं क्योंकि एल हमारे पास ऑलरेडी आ चुका है, that is V D delta T. So V D delta T and then this is area, this is volume. सवाल ये उठता है कि हम वॉल्यूम क्यों निकाल रहे हैं, इसके पीछे का भी कारण है। अब वहां पर एक वर्ड आएगा यहाँ पर जिसे हम कहते हैं नंबर डेंसिटी। ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है बच्चा, फील करता है नंबर डेंसिटी क्या है। मैं कहता हूँ एक क्लासरूम की कैपेसिटी सौ बच्चों के बैठने की है, पांच बच्चा बैठ रहा है, और दूसरे क्लासरूम में सौ बच्चों की कैपेसिटी है, वहां पर पचास बच्चे बैठ रहे हैं। दोनों ही क्लासरूम को देखने का नजरिया एक हुआ या अलग-अलग? अलग-अलग हुआ ना, क्योंकि number of electrons, number of बच्चे अलग हैं। कैपेसिटी सौ की है, एक में पांच ही बैठ रहा है, सौ की कैपेसिटी है, एक में पचास बैठ रहा है। तो ये जो हम नंबर्स डेंसिटी की बात कर रहे हैं ना, वो ये बताता है कि कितने वॉल्यूम में, इतने वॉल्यूम में इतने इलेक्ट्रॉन्स, मतलब इतने वॉल्यूम में इतना इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। वैसे कंडक्टर बहुत छोटे से साइज के लिए जाते हैं, उनका वॉल्यूम वन मीटर क्यूब के आसपास होता है, तो उस वन मीटर के क्यूब में कितने इलेक्ट्रॉन्स बैठ सकते हैं यार? आप वन मोल में six point zero two three ten power twenty three molecules बोल देते हो, टेन पावर ट्वेंटी थ्री। इसीलिए ये टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो नंबर डेंसिटी का मतलब क्या हुआ? Number upon volume.
कितने वॉल्यूम में आपके इलेक्ट्रॉन्स की संख्या कितनी है, तो एन बराबर में आपका हो गया N into V, small N V के जगह पर आपका आ गया V D delta T and then A. Confuse ना हो, ये capital N number of electrons है और स्मॉल एन नंबर डेंसिटी है। मैं कहता हूं कि सौ पर मीटर क्यूब में इलेक्ट्रॉन्स हैं तो पर मीटर क्यूब आ गया, दैट इज स्मॉल एन। मैं कहता हूं इस वॉल्यूम में सौ इलेक्ट्रॉन है तो पर मीटर क्यूब मैंने बोला ही नहीं, तो दैट इज कैपिटल एन। मैं कहता हूं सौ electron, that is capital N. मैं कहता हूं सौ पर metre cube electron, that is small N. So try to differentiate these two things. Small n is the number density and capital N is the number of electrons. Clear? ठीक है। So capital N मिल गया आपका, small n V D delta T and then A. बाकी बैंड बचाती बच्चा, इतना प्यारा रिकॉर्डिंग लेक्चर्स होता है, शेयर करा करिए आप लोग, फील आता है। तो कैपिटल एन मिल चुका है। अच्छा, कैपिटल एन मिल गया। कैपिटल एन निकालने के पीछे का लॉजिक क्या है? फ़ायदा होगा, देखो हर चीज़ का फ़ायदा है, इसका भी फ़ायदा है। हमको चार्ज चाहिए था, तो पहले चैप्टर के हिसाब से चार्ज बराबर एन ई एन नंबर्स था, वहाँ स्मॉल एन से रिप्रेजेंट किए थे, लेकिन यहाँ एन ऑलरेडी नंबर डेंसिटी है, so we can not represent with N again. तो कैपिटल एन आपके पास में है, small N V D delta T A and then E, और ये आपका डेल्टा क्यू हो गया। बच्चा मैं डेल्टा टी को नीचे लेके आ जाता हूँ, तो delta Q upon delta T N E A and then V D. वाह क्या मस्त डेरिवेशन है। This delta Q by delta T becomes capital I, that is current. So I is equal to N E A V D. वाह बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन। ए को नीचे लेके आ जाओ, so I upon A is equal to N E V D. वाह बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन, क्योंकि आई बाई ए क्या सीखा हमने, क्या होता है इससे पहले वाले सेक्शन में, दैट इज करंट डेंसिटी। तो आ गया relation of J with V D, तो जे बराबर क्या है, एन ई वी डी, जहाँ पर वी डी क्या है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी, ई क्या है, इलेक्ट्रॉन्स, एन क्या है, इलेक्ट्रॉन पे charge one point six ten minus nineteen, और क्या है, एन क्या है, नंबर डेंसिटी, जे क्या है, करंट डेंसिटी। इस इक्वेशन को फील करिए। अगर मुझे सिर्फ ड्रिफ्ट वेलोसिटी पता हो और मुझे एन पता हो, नंबर्स पता हो, तो भी मैं करंट निकाल सकता हूँ विदाउट यूजिंग ओम्स लॉ। ये ओम्स साहब का जो नियम आया है, ओम साहब का नियम V बराबर I R, वो इसी की देन है। अभी आप देखेंगे यहीं से आएगा V बराबर I R, क्योंकि करंट निकालने के लिए दिस इज सच्चा इक्वेशन। अब जरा सोचिए किसी भी कंडक्टर में एन ज़्यादा है तो आई ज़्यादा होगा, स्पीड ज़्यादा है तो आई ज़्यादा होगा, ए ज़्यादा है, वायर मोटा है, एरिया ज़्यादा है तो भी आई क्या होगा, ज़्यादा होगा। ठीक है, अब इस इक्वेशन को ध्यान से देखिए, जे बराबर एन ई वी डी, और आगे बढ़ते हैं।
तो J बराबर में एन ई या फिर I is equal to N E A V D, ये तो था ही ना, यहीं से उठाया इसको, I बराबर N E A V D. Here यहाँ पे बच्चा वी डी जो है उसका इक्वेशन हमने पहले ही डिराइव कर लिया, E E by M into tau, correct. और ये जो आपका कैपिटल ए है एंड सॉरी कैपिटल ई, उसके जगह पर वी अपॉन में एल कर दूं, क्योंकि वी बराबर ई डी होता है, तो ई बराबर वी बाई एल यहाँ पुट कर दीजिए। दस इस तरह से जो आपका वी डी हो गया वो आपका हो गया ई टाउ अपॉन में एम, और ई के जगह पर V potential difference and then L, not volume. V बराबर E D, this was voltage difference, potential difference, इसका यूज हम यहाँ कर लेते हैं। तो आई बराबर में small N E A and then V D, V D है आपका ई टाउ अपॉन में M into L and then V. थोड़ा ध्यान से देखिए, मजा आएगा। इसको अच्छे से लिखते हैं। I is equal to N E का स्क्वायर, एन ई का square tau A M into L और साथ में यहाँ पर वी है, कुछ छूटा तो नहीं ना, N E square A tau upon M L. थोड़ा ध्यान से देखो बच्चा, अगर मैं इसे सब्जेक्ट बनाता हूँ, किसे, इस वॉल्यूम को, तो वॉल्यूम इज इक्वल टू हो जाएगा M L upon N E square tau A और साथ में यहाँ पर आई, वी को सब्जेक्ट बनाया एम एल आई। अब ध्यान दीजिए, जैसे ये वायर है कैपिटल आर और ये बैटरी था वी वोल्टेज का, ठीक है। ओम साहब का नियम कैसे यहाँ से आया, वही चीज़ सीखने जा रहे हैं। अगर मैं वोल्टेज बढ़ाऊंगा बच्चा, वोल्टेज बढ़ाऊंगा, वोल्टेज बढ़ा दिया तो यहां से ताकत बढ़ जाएगी करंट की, आई बढ़ जाएगा, लेकिन मास ऑफ दिस इलेक्ट्रॉन्स जो इसके अंदर चल रहे थे वो चेंज तो नहीं होंगे ना। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन तो कांस्टेंट है ना, nine point one ten to minus thirty one. Length of this conductor नहीं चेंज होने वाला, एन नंबर डेंसिटी है। क्या ये पॉसिबल है कि किसी कंडक्टर में तुम ऐसे फूंक मार के चार्जेस ला दोगे? नहीं यार, नहीं हो सकता। चार्ज क्या जो डेंसिटी है वो तो कांस्टेंट रहेगा, डिपेंड्स ऑन कंडक्टर। ई तो ऑलरेडी कांस्टेंट है one point six ten to minus nineteen. Tau क्या है, रिलैक्सेशन टाइम है, वोल्टेज बढ़ा रहे हो तो टाउ जो है अपने हिसाब से चेंज हो रहा है, एरिया वायर का एरिया चेंज नहीं होता वोल्टेज बढ़ाने पर। इसका मतलब है कि ये पूरा का पूरा जो टर्म्स है ना वो कांस्टेंट है। देखिए ओम्स लॉ यहीं से जनरेट हुआ है, यानी कि V बराबर में I times of R। So here ये जो आपका R आया वो क्या है, M L upon N E square tau and then A। अब जरा और डीप डाइव करो, मैं किसी वायर को खींच रहा हूं, लेंथ चेंज होगा, एरिया चेंज होगा, लेकिन मास कांस्टेंट है, एन कांस्टेंट है, ई कांस्टेंट है, टाउ कांस्टेंट है, चेंज नहीं होगा। इसीलिए प्रैक्टिकली ये बोला जाता है कि ये रेजिस्टेंस के इक्वेशन में कांस्टेंट है। और इसी को बच्चा हम लोग क्या कहते हैं, रो, यानी कि रेजिस्टिविटी, जो आपके टेक्स्ट बुक में एकदम आगे ही दे दिया था, लेकिन अब यहाँ पर आप डीप डाइव कर रहे हो, डीप डाइव कर रहे हो। So here rho is equal to M upon में एन ई स्क्वायर टाउ, और इसी को आप लिखोगे आर बराबर में रो एल अपॉन में ए, जो आप पढ़ चुके हो, करेक्ट बच्चा। और इसका उल्टा, रो का उल्टा क्या था, सिग्मा था, तो ये आपका हो गया N E square tau upon में एम। ये हुआ आपके चार से पाँच मार्क्स का डेरिवेशन। जब भी आएगा आपको ये सारी चीज़ें करनी है, इससे बेहतर आपको कहीं पर भी डेरिवेशन नहीं मिलेगा, इतना बेस्ट। ठीक है, एक एक चीज़ को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, इसको सब बढ़िया से कर लीजिएगा। सो रो रेजिस्टिविटी है, सिग्मा कंडक्टिविटी है। हाँ, रेजिस्टिविटी का यूनिट ओम इंटू मीटर, इसको ऐसे उल्टा ओम मीटर माइनस वन पढ़ते हैं, संसार मोह माया वाला एम एच ओ, और इसको पढ़ते हैं ओ एच एम, उल्टा है ना, इसीलिए मो, sigma is one upon rho. अब यहाँ से एक एम सी क्यू जो कि NEET के लिए भी काम आएगा और आपके CBSE board exam या कोई भी स्टेट बोर्ड के एग्ज़ाम में काम आएगा। चलिए बच्चा, हम बात करते हैं कंडक्टर की और हम बात करते हैं सेमीकंडक्टर की। सबसे पहले हम बात करते हैं कंडक्टर की। हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, पहले थियोरेटिकली सोचो फिर मैथमेटिकली जाना। अगर टेम्परेचर कंडक्टर का बढ़ाइएगा तो इलेक्ट्रॉन डिस्टर्ब हो गया ना, तो करंट तो कम हो जाएगा बाबू, तो करंटवा कम हुआ तो मतलब रेजिस्टेंस हुआ बढ़ गया। तो होता क्या है, टेम्परेचर के बढ़ने पर वाइब्रेशन फास्ट, टाउ घट जाएगा। टाउ के घटने से, look at this, M N E square, all these are constant, tau के घटने से रो बढ़ जाएगा because rho is inversely proportional to this. तो टेम्परेचर के बढ़ने पर इसका रो बढ़ता है, लेकिन जो सिग्मा है इसका घटता है। बट सेमीकंडक्टर में उल्टा होता है। समय के साथ जब हम फोर्टीन चैप्टर पर पढ़ेंगे, पहुँचेंगे, तब आपको एहसास होगा कि किसी भी सेमीकंडक्टर में टेम्परेचर बढ़ना एक अच्छी बात होती है, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ने पर बॉन्ड्स टूट जाते हैं। आप सीखेंगे कि सिलिकॉन एक कोवेलेंट बॉन्ड से कनेक्टेड होता है, एक सिलिकॉन अपने जैसे चार सिलिकॉन के साथ कनेक्टेड होता है। सो बेसिकली होता क्या है कि जब टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो बॉन्ड्स टूटते हैं बच्चा, और बॉन्ड्स टूट जाने की वजह से इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो जाते हैं। इलेक्ट्रॉन्स के फ्री हो जाने से करंट बढ़ जाता है, कंडक्टिविटी बढ़ जाती है। इस फॉर्मूले को देखिए, एन बढ़ रहा है टेम्परेचर बढ़ने पर, अगर टेम्परेचर बढ़ रहा है तो एन बढ़ रहा है, और अगर एन बढ़ रहा है तो सिग्मा बढ़ रहा है, और अगर सिग्मा बढ़ रहा है तो रो आपका घटेगा। दैट्स इट। ये आपका जहाँ पर से टेक्स्ट बुक में ख़त्म हो रहा है ना, वहाँ पर एकदम लास्ट में पॉइंट दिया है, पचासी पॉइंट पेज नंबर के पचासी छियासी के एंड पर देखना ये दिया हुआ है। तो इन्हें आप अच्छे से जॉट डाउन कर लीजिए, लिखते रहिए, जितना बढ़िया नोट्स बनाएंगे उतना बेस्ट होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से सवाल स्टार्ट हो रहा है बच्चा। तो टेक्स्ट बुक का सबसे पहला सवाल, कुछ इसमें थियोरेटिकल पॉइंट है जो मैं आपको दूंगा, उसे आप समझना और कमेंट भी करना। चलिए बच्चा देखिए, तो यह है आपके टेक्स्ट बुक का सबसे पहला example. Estimate the average drift speed of conduction electron, यानी कि हमें वीडी निकालना है। <coughs> क्रॉस सेक्शन एरिया दे रखा है, carrying a current of 1.5 ampere. Assume that each copper atom contributes रफली वन कंडक्शन इलेक्ट्रॉन, यानी कि हर एक कॉपर जो है वो एक रफ इलेक्ट्रॉन कंट्रीब्यूट कर रहा है। The density of copper is this, which is nine into ten is to three kilogram per metre का cube, and its atomic mass is 63.5 A M U, atomic mass unit कहते हैं इसे। दूसरा इसे में बोलता है कंपेयर द ड्रिफ्ट स्पीड। पहले हम एक की बात करते हैं, फिर बी पार्ट पर आते हैं। तो देखिए हमें यहाँ पर एवरेज ड्रिफ्ट स्पीड निकालना है, तो हम स्पीड ड्रिफ्ट स्पीड का पहले फॉर्मूला सोच लेते हैं, पार्ट ए। तो आई बराबर में क्या था बच्चा, N E A and then V D, correct. तो वी डी बराबर आई अपॉन में N E and then A. क्या हमारे पास आई है? जी हाँ, 1.5। एन है नंबर डेंसिटी, तो यहाँ पर डेंसिटी दिया है, that is not number density. Density अलग होता है, नंबर डेंसिटी अलग होता है। तो अब नंबर डेंसिटी निकालने के लिए आप क्या करेंगे बच्चा, तो आपके पास में एक फार्मूला होता है स्मॉल एन निकालने के लिए, हम उसका यूज़ करेंगे। आप सिंपल जब भी आपको जब भी याद रखिएगा कि डेंसिटी दिया हो ना, तो स्मॉल एन निकालने के लिए आप डी एन ए याद रखो, डी एन ए अपॉन में M, M naught, D N A याद रखो, बॉडी में डी एन ए होता है ना। अभी आता कैसे है वो भी मैं आपको समझाता हूँ। देखिए डेंसिटी का यूनिट किलोग्राम पर मीटर का क्यूब, और यहाँ के किलोग्राम से कट जाएगा तो आया क्या, number upon per metre cube, वही तो आपका स्मॉल एन होता है। तो जब भी आपको डेंसिटी दिया हो ये ट्रिक लगाइए, D N A upon M naught, यहाँ से आपको स्मॉल एन मिलेगा, ये स्मॉल एन की वैल्यू उठा करके यहाँ रखो और आपको ड्रिफ्ट स्पीड मिलेगा। और वो जो ड्रिफ्ट स्पीड मिलेगा बच्चा वो 1.1 मिलीमीटर पर सेकेंड आएगा। कैलकुलेशन आप कर सकते हैं आसानी से, ठीक है। चलिए अब इसी में हम आते हैं, अच्छा ये तो पार्ट टू हो गया, इसी में आते हैं इसका पार्ट बी। पार्ट बी में भी दो सवाल पूछा है। उसे पहला सवाल, पहला सवाल बोलता है compare the drift speed of obtained above with thermal speed of copper atoms at ordinary temperature. Thermal speed कैसे निकाला जाता था, half M V square is equal to three by two K B T. So two से टू कट जाएगा तो वी बराबर में अंडर रूट में three K B T divided by M. तो ये आपका स्पीड इसके साथ हो गया थर्मल ऑर्डिनरी टेम्परेचर। तो ऑर्डिनरी टेम्परेचर पर टेम्परेचर की वैल्यू फिक्स रहती है, वो देखिए क्या रहेगा आपका 300 केल्विन, यहाँ रख करके आप वैल्यू निकालिए two into ten raise to ten metre per second आ जाएगा। ओके, फिर इसी के अंदर बच्चा बोलता है speed of propagation of electric field along the conductor which causes the drift motion. अभी जो हम ड्रिफ्ट स्पीड निकाले हैं यहाँ पे वो 1.1 मिलीमीटर पर सेकेंड आया। जरा इसको ध्यान से समझिए, यानी एक सेकेंड में इलेक्ट्रॉन चल रहा है मात्र 1.1 मिलीमीटर। तो ये कैसे पॉसिबल होता है कि स्विच को दबाते ही इतनी तेज़ी से करंट चलता है कि हमें एहसास भी नहीं हो पाता? उसके पीछे का सिर्फ एक ही कारण है कि ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है वो दबा करके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में चलता है। बिकॉज इलेक्ट्रिक फील्ड का जो स्पीड होता है ना वो three into ten power eight metre per second होता है। जैसे कि ये कंडक्टर है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, और ये हमने दिया यहाँ पर बैटरी। तो जैसे ये बैटरी दे लगाते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड धट से आ जाता है बच्चा लोग, धट से एकदम धड़ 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 करके three into ten power eight metre per second की रफ्तार से हर जगह पर आ गया। तो यहाँ का इलेक्ट्रॉन एक्सपीरियंस करेगा फोर्स, यहाँ का इलेक्ट्रॉन एक्सपीरियंस करेगा, यहाँ का इलेक्ट्रॉन एक्सपीरियंस करेगा। अदरवाइज अगर आप 1.1 मिलीमीटर पर सेकंड के हिसाब से सो-, सोचेंगे तो आपको ऐसा लगता होगा ये इलेक्ट्रॉन चलता होगा, फिर ये इलेक्ट्रॉन चलता होगा, फिर ये चलता होगा। ऐसा नहीं है। इलेक्ट्रिक फील्ड का speed three into ten raise to eight metre per second होता है। इतनी तेजी से ये आ जाता है कंडक्टर के क्रॉस, तो सारे इलेक्ट्रॉन एक्सपीरियंस करते हैं और थड़ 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 वो चलने लग जाते हैं, जिसकी वजह से हमें करंट बहुत फास्ट देखने को मिलता है। तो ये आपका हुआ पहला क्वेश्चन। आइए दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन पहले पर ही बेस्ड है, थियोरेटिकल ही है, थोड़ा सा पूछ रहा है, ध्यान से देखना। बोलता है the electron drift speed is estimated to be only a few millimetre per second which was 1.1 millimetre per second, current in the range of few amperes. How then is current established almost the instant a circuit closed? जो अभी समझाया, सर्किट को जैसे ही क्लोज किए ड्रिफ्ट स्पीड 1.1 मिलीमीटर पर सेकेंड आ रहा है, करंट फ्यू एम्पियर आ जा रहा है, बट इंस्टेंटली कैसे ये पॉसिबल है? कभी आपने ऐसा देखा कि स्विच चलाया और फिर 5 मिनट बैठे हो, अच्छा अब करंट आएगा, इलेक्ट्रॉन जा रहा होगा 1.1 मिलीमीटर पर सेकेंड, यानी एक सेकेंड में 1.1 मिलीमीटर, बहुत धीरे। ऐसा नहीं होता, रफ्तार स्पीड की इलेक्ट्रॉन की उतनी ही है, लेकिन ऐसे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, आप अनंत कह सकते हो, ten power twenty eight पर मीटर क्यूब जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, 10 की घात 28, 1 2 3 4 नहीं, टेन पावर ट्वेंटी एट यानी एक के बाद 28 जीरो। भाई साहब एक के बाद, अ, 3 जीरो पे 100 हो जाता है। 100 आदमी आपके पास खड़े हैं, 1000 आदमी आपके पास खड़े हैं, एक के बाद 3 जीरो में 1000 हो गए, फिर 4 जीरो पे 10,000 हो गए, ऐसे आपके 28 जीरो हैं। तो जस्ट इमेजिन इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं और उन सारे इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर एक साथ three into ten power eight metre per second की रफ्तार से इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाता है, तो सारे लोग चलने लग जाते हैं, जो जहां है वहां थोड़ा सा चला, ऐसे सब चलने लग गए, है ना, सब थोड़ा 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 खिसके तो करंट बन जाता है, इसलिए करंट को वक्त नहीं लगता बिकॉज इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है हर जगह पर। तो इसे आप ऐसा लिख सकते हैं कि because of instant presence of electric field due to the speed of, uh, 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 light speed 3 into 10 power 8 meter per second, this happens. We see that there is instant value of current as the moment when we switch the key. चलो इसी में दूसरा पार्ट आता है। The electrons drift arises due to the force experienced by the electrons in the electric field inside the conductor, but force should cause the acceleration. Why then do the electrons acquire a steady average drift speed? उसका रीजन है कि एक दो लोग नहीं है, ये कह रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के आ जाने से फोर्स लगा, फोर्स के लगने से एक्सीलरेशन हुआ, फिर भी हम ड्रिफ्ट स्पीड एवरेज में लेते हैं। उसके पीछे का बड़ा सिंपल सा कारण है बच्चा कि सारे के सारे जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनका नेचर एक जैसा नहीं है। आपको पता होगा मैंने पहले चैप्टर में बताया था कि there are certain electrons which के, there are certain electrons they are known as psycho electrons. नहीं, ये मैंने सीयूईटी में बताया था। अब आप 2024 के विद्यार्थी हो, पहली बार सुन रहे हो तो ध्यान से सुनो। चलो थोड़ा डीप डाइव करते हैं। ये न्यूक्लियस, ऑर्बिट, ऑर्बिट, ऐसे बड़े सारे ऑर्बिट, हम हमेशा सुनते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स लास्ट ऑर्बिट से निकलता है, हाँ, क्योंकि न्यूक्लियस का अट्रैक्शन वहाँ पर कम होता है। लेकिन बच्चा इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से भी निकल सकता होगा, यहाँ से भी निकल सकता होगा, डिपेंड करता है एनर्जी पे, डिपेंड करता है नेचर ऑफ मटेरियल पे। सो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स एक जैसे नहीं होते, कुछ इलेक्ट्रॉन्स का नेचर बड़ा खतरनाक होता है तो उनको इलेक्ट्रिक फील्ड का प्रभाव भी ज़्यादा लगना पड़ता है। ये आप पढ़ेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में जब हम चैप्टर कर रहे होंगे dual nature of radiation and matter. लेकिन अभी थोड़ा सा ज्ञान आपको इतना समझ में आया होगा कि किसी भी कंडक्टर में सारे इलेक्ट्रॉन्स का नेचर एक जैसा नहीं है, तो कुछ का ड्रिफ्ट स्पीड अलग, कुछ का कुछ अलग, कुछ का कुछ अलग, कुछ का कुछ अलग, क्योंकि सब अलग अलग पोजीशन पर भी बैठे हुए हैं। इसलिए हमने ये कहा जरूर कि इलेक्ट्रिक फील्ड के आ जाने से फोर्स लगा, फोर्स के लग जाने से एक्सीलरेशन हुआ तो ड्रिफ्ट स्पीड आई, लेकिन एवरेज ही क्यों ले रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, that's why we will take average speed. Okay, अब आगे बढ़ते हैं, इसका कौन सा पार्ट हुआ, बी पार्ट हुआ, सी पार्ट पढ़ते हैं। If the electron drift speed is so small and the electron's charge is small, how can we still obtain large amount of current in the conductor? ऐसा क्यों है कि हम कंडक्टर में large amount of current लाते हैं? मैंने जैसा कि पहले कहा, I बराबर N E A V D होता है। जरा इस इक्वेशन को समझिए, भले ये कम है बच्चा, भले स्पीड कम है, लेकिन ये तो बहुत ज़्यादा होता है ना कंडक्टर में यार, ये टेन पावर ट्वेंटी एट होता है। चलो मैं इसको अगर एक मिलीमीटर सेकंड ले भी लूँ फिर भी दस की घात अट्ठाईस है, और एरिया भले बहुत छोटा सा हो फिर भी एन ई में एन की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, ये अकेले एन इन सबको खा जाता है, इसीलिए कंडक्टर में करंट की वैल्यू ज़्यादा होती है। तो जनरली हम करंट को आई बराबर वी बाई आर से समझने की कोशिश करते हैं, बट ओम्स लॉ आया यहाँ से, दिस इज बाप, भारत माता की जय, ठीक है।
डी पर आते हैं। When electrons drift in a metal from lower to higher potential, जब इलेक्ट्रॉन लोअर से हायर पोटेंशियल पे जाता है, does it mean that all the free electrons of the metals are moving in the same direction? चलिए इसका आंसर मैं आपको ऊपर छोड़ता हूँ, कमेंट करके बताओ, क्योंकि थियरी बहुत अच्छे से पढ़ा है बच्चा, तो you can answer this question. ठीक है, आंसर करिए कमेंट सेक्शन में। E part, are the paths of electrons straight lines between a successive collision with the positive ions of the metal in the absence of electric field and the presence of electric field? Comment करिए। ठीक है, ये मैंने आपको ड्रिफ्ट स्पीड सिखाया है, तो इन दोनों का आंसर आप लोगों को कमेंट करना है। देखते हैं कितने बच्चे कमेंट करते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ेंगे मोबिलिटी के बारे में। तो मोबिलिटी क्या है? तो मोबिलिटी बेसिकली हिंदी अगर जाओगे तो गतिशीलता। मोबिलिटी एक ऐसा टर्म है जो ये बताता है कि यह कंडक्टर में चार्जेस कितने अच्छे चल सकते हैं। ये बिल्कुल वो बात हो गई कि अगर मान लीजिए कि मैं 100 न्यूटन पर कूलम की एक इलेक्ट्रिक फील्ड दे रहा हूँ और एक जगह 1000 न्यूटन पर कूलम की इलेक्ट्रिक फील्ड देख रहा हूँ, दे रहा हूँ, फील्ड विथ एसएसपी, और मैंने यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन को रखा और मैंने यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन को रखा, तो बताइए इस इलेक्ट्रॉन का ज़्यादा रफ्तार होगा बच्चा लोग या इस इलेक्ट्रॉन का रफ्तार ज़्यादा होगा? जाहिर सी बात है इस इलेक्ट्रॉन का ज़्यादा रफ्तार होगा। ऐसा सोचो फिर से, सोचिए सोचिए सोचिए। VD by mobility 100 newton per coulomb है और 1000 न्यूटन पर कूलम है, तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन यहाँ पर ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू है ना, तो वहाँ पर ज़्यादा तेज़ी से खिंच रहा होगा। तो ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये जो वीडी है, इनके रेशियो से ही मोबिलिटी बनता है। मोबिलिटी का फॉर्मूला जो होता है बच्चा, उसको म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं और ये होता है वीडी अपॉन में ई। सारे टर्म्स ना पहले ही आ चुके हैं, बस उन्हें अब डिफाइन किया जा रहा है। म्यू मतलब drift speed to electric field, कि कितने इलेक्ट्रिक फील्ड में कितनी रफ्तार है, वो उसकी मोबिलिटी है। एकदम सिंपल। इसका यूनिट बहुत बार पूछा जा चुका है, तो इसका यूनिट होता है volt metre per second and electric field का वोल्टेज पर मीटर, यानी ये हो गया मीटर का square per second and then per voltage. This is unit, correct बच्चा। अब थोड़ा इसको और तोड़ लेते हैं। तो ये जो म्यू है वी डी, वी डी बराबर था ई कैपिटल ई अपॉन में एम इंटू टाउ, और ऑलरेडी नीचे इलेक्ट्रिक फील्ड है। सो देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड से इलेक्ट्रिक फील्ड आपका कट जाएगा, तो ये आपका आ गया ई टाउ अपॉन में M. This is mobility. That means mobility is inversely proportional to M and directly proportional to tau. इसीलिए कहा जाता है कि किसी भी कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन को चलाना ज़्यादा आसान है कंपैरिजन टू प्रोटॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मास कम है, जिसका मास कम है उसकी मोबिलिटी ज़्यादा होगी। आप ऐसे भी सोचो, आसान आदमी को खींचना, जिसका मास कम है उस आदमी को खींचना आसान है या जिसका मास ज़्यादा है उसका? ऑब्वियसली जिसका मास कम है उसको खींचना आसान है। तो हमें यहाँ से बैटरी का एनर्जी भी कम लगेगा, कम ताकत में ही, कम खर्च में ही हम बहुत अच्छा खासा कर जाएंगे, करेक्ट। तो इसका मतलब हमें क्या समझ में आ गया कि अगर हम इलेक्ट्रॉन की चर्चा करते हैं तो इलेक्ट्रॉन का मास कम है तो मोबिलिटी ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर नोट कर लीजिए, बहुत अच्छा पॉइंट आ गया, mobility of electron is greater than mobility of mass. This will also help you, mobility of proton, this will also help you when we will do a chapter of semiconductor. So mu is greater than mu p. चलिए, तो mobility is done. Next आता है लिमिटेशन ऑफ ओम्स लॉ। यहाँ पर बच्चा ग्राफ आता है जो हम अभी किताब से देखेंगे। तीन तरह के ग्राफ होते हैं। Limitation of Ohm's law basically ये कहना चाहता है कि अगर हम एक ग्राफ बनाते हैं, see it's a practical things, तो आपको इसे याद रखना है। तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके का आता है। If it is a graph of I versus V, अगर यहाँ पर ओमिक डिवाइस है तो फॉलो होगा, लगातार आप वोल्टेज बढ़ाते जाइए, करंट बढ़ता चला जाएगा। ये जो आपका थीटा है, ये थीटा आपको स्लोप यानी कि रेजिस्टेंस की वैल्यू देता है। सॉरी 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 बच्चा फाड़ी, this is V versus I. अब देगा ये स्लोप आपका आर, बिकॉज आर बराबर क्या होता है, we upon में आई। तो अगर मान लो यहाँ थर्टी डिग्री दिया तो रेजिस्टेंस आपका टेन थर्टी हो गया। तो जो भी ओमिक डिवाइस है जो ओम्स लॉ को फॉलो करते हैं वो आ, ऐसा ग्राफ देंगे, लेकिन हमेशा ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही ग्राफ हो। कुछ टाइम के बाद में टेम्परेचर वेम्परेचर बढ़ता है तो ये ग्राफ थोड़ा सा चेंज हो जाता है, वो नॉन ओमिक डिवाइस होता है। Again you will learn in future, जिसको हम कहते हैं सेमी कंडक्टर। सेमी कंडक्टर में आप पढ़ेंगे forward P N junction diode. तो पी एन जंक्शन डायोड में डायोड एक ऐसी डिवाइस होती है ना जहाँ पर हम वोल्टेज बढ़ाते हैं तो भी हमारा करंट नहीं बढ़ता है, क्योंकि फ्यूचर में आपको ऐसी चीज़ें बनानी होंगी जहाँ पर वोल्टेज बढ़ने के बावजूद भी आप करंट को कंट्रोल कर सको। वो डायोड करता है, ट्रायोड करता है, ट्रांजिस्टर करता है। It's a huge physics. तो ऐसा नहीं है कि सारे के सारे मटेरियल में ऐसा होता है कि हम वोल्टेज बढ़ा रहे हैं तो करंट बढ़ रहा है। There are certain materials in which we see that when we increases the voltage, the current remains constant, but after a particular value of voltage, current then suddenly increases. तो उनके ग्राफ अलग होते हैं। ये ओमिक डिवाइस के ग्राफ हैं। जो नॉन ओमिक डिवाइस के ग्राफ होते हैं वो कुछ ऐसे होते हैं, ऐसे। ये डायोड के लिए है बच्चा लोग, V वर्सेस I, ये I वर्सेस V उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके ग्राफ कुछ आपको याद रखने हैं। एक बार आपको किताब में भी ले चलते हैं। चलिए ये देखिए, ये आपके ओमिक डिवाइस वाले ग्राफ, जैसा कि मैं नॉन ओमिक डिवाइस वाले graph, this is I versus V, यानी कि सडनली एक जैसा ग्राफ नहीं है, मतलब कि यहाँ पर वोल्टेज पहले बढ़ा रहा था मैं तो करंट मेरा ऑलमोस्ट ज़ीरो है, बट सडनली करंट बढ़ना शुरू किया, फिर यहाँ पर ऐसे उल्टा जा रहा है, तो ये सब रिलेशन को फॉलो नहीं कर रहे हैं, इसलिए इन्हें नॉन ओमिक डिवाइस कहा जाता है। ठीक है, यहाँ आप देखिए तो यहाँ पर लीनियर है, यहाँ आपका नॉन लीनियर है, नेगेटिव रीजन आ रहा है, यानी यहाँ पर किसी भी एक करंट के लिए आपको वोल्टेज की दो वैल्यू मिलेगी। तो करंट आप देखिए यहाँ पर आपको एक ही मिलेगा, यहाँ जो भी करंट है वही करंट के लिए दो वोल्टेज मुझे मिल रहा है, ये वाला भी ये वाला भी, मतलब कि समझ लो ऐसी बात हो गई कि 10 वोल्टेज और 12 वोल्टेज में वो करंट एक जैसा मिल रहा है। तो ये क्या हुआ, ये ओम्स लॉ के खिलाफ हुआ ना, इसलिए इसे नॉन ओमिक डिवाइस कहते हैं। फ्यूचर में आप पढ़ेंगे कि ऐसे कौन कौन से डिवाइसेस होते हैं। तो यहाँ से आपको तीन पॉइंट याद रखना है, मैं आपको तीनों पॉइंट समझा देता हूँ, इसे आप नोट डाउन भी कर लीजिए। पहला पॉइंट तो ये ये कह रहा है, सिंपल सा जो आपने पढ़ा कि V ceases to be proportional to I, यानी कि V का रेंज एक जगह तक फिक्स होता है, उसके बाद ही नहीं होता है। थोड़ा सा ब्राइटनेस ज़्यादा लिख रहा है मेरे को, किसी ने तो ब्राइटनेस ज़्यादा किया था तभी मैं सोचूं क्या हो गया ना, एवरीथिंग इज फाइन। हम्म, ब्राइटनेस में कौन बढ़ा दिया था शुक्ला जी? बोर्ड का। हमको कब से लग रहा है ब्राइटनेस ज़्यादा है। चलिए, तो V ceases to be proportional to I। दूसरे में है बच्चा the relation between V and I depends on the sign of V, तो इनके बीच का जो रिलेशन है वो साइन ऑफ V पे डिपेंड करेगा। In other words, if I is the current for the certain V, then reversing the direction of V keeping its magnitude fix doesn't produces a current of the same magnitude as I in the opposite direction, जो कि इस ग्राफ के अंदर है, यहाँ पर है। यहाँ पर क्या कह रहा है कि अगर आप वोल्टेज को नेगेटिव डायरेक्शन में बढ़ा रहे हो तो करंट का साइन भी चेंज हो जाएगा, वो भी बदल जाएगा। और तीसरे नंबर पर आता है the relation between V and I is not unique, there is more than one value of V for the same current. एक ही करंट के लिए दो से ज़्यादा वैल्यू, दो वैल्यूज होती है, एक वैल्यू नहीं होता वोल्टेज का। डन, तो ये हो गया। Material and device not obeying the Ohm's law in the form of equation, जो भी पढ़े हो acutely widely used in the electronic circuit. अभी जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट का नाम आ रहा है वो आप आगे देखेंगे सेमीकंडक्टर के अंदर, बट मार्क कर लीजिएगा। We will study the electrical currents in the materials that obeys Ohm's law. तो सबसीक्वेंट इस चैप्टर के अंदर हम फिर भी जबकि पढ़ेंगे, we will study the electrical current in the material that obeys Ohm's law, मतलब आप इस चैप्टर में वही पढ़ोगे जहां पर ओम्स लॉ को फॉलो कर रहे हैं। नेक्स्ट आपका मुद्दा आता है बच्चा 3.7 रेजिस्टिविटी ऑफ वेरियस मटेरियल्स, यही है हमारे इस पॉइंट के हिसाब से, हाँ, रेजिस्टिविटी ऑफ वेरियस मटेरियल्स। तो यहाँ पर एमसीक्यूज पूछेंगे बच्चा, और वो एमसीक्यूज मैं आपको बताता हूँ कि क्या क्या है। तो हमारे पास तीन तरह के मटेरियल्स का क्लासिफिकेशन होता है, एक होता है कंडक्टर, एक होता है इंसुलेटर और तीसरा होता है सेमीकंडक्टर। तो अगर हम कंडक्टर, सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर की बात करें तो उनमें क्या वैल्यू होती है रेजिस्टिविटी की, ज़रा वो देख लेते हैं। तो मेटल्स मतलब कंडक्टर मतलब उनकी रेजिस्टिविटी कम होगी, तो ten raise to minus eight ohm metre से लेकर के ten raise to minus six ohm metre तक रेजिस्टिविटी होता है। टेक्स्ट बुक में है बच्चा, इसीलिए आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि this can be in your MCQs, है ना। अट्ठारह एमसीक्यूज आते हैं, गुजरात बोर्ड में तो पचास आता है। At the other end are insulator like ceramic हो गया, रबर हो गया जिसमें से करंट पास नहीं होता है, एंड प्लास्टिक हो गया, having resistivity ten power eighteen times greater than the metals. Exact value नहीं दे रहा है लेकिन मेटल से कंपैरिजन में टेन पावर एटीन टाइम्स होता है। In between the two are the semiconductors, this however have resistivities characteristically decreasing with the rise in temperature. ये तो हमने पढ़ा ना कि रेजिस्टिविटी ऑफ सेमीकंडक्टर टेम्परेचर के बढ़ने के साथ क्या होता है, टेम्परेचर के बढ़ने के साथ घटता है और टेम्परेचर के घटने के साथ क्या होता है, बढ़ जाता है। तो ये वही चीज़ लिखा हुआ है, ठीक है। The resistivities of semiconductors can be decreased by adding small amount of suitable impurities. ये आपके चैप्टर फोर्टीन में भी आएगा, लेकिन याद रख लीजिए कुछ अमाउंट की इंप्योरिटीज इसे मिला देने पर डिक्रीज हो जाता है सेमीकंडक्टर की क्या रेजिस्टिविटी। तो जितना ज़्यादा आप बढ़ाएंगे इंप्योरिटीज, मैं बताता हूँ आपको, आई बराबर क्या होता है, N E A V D. जब आप इंप्योरिटीज बढ़ा रहे हैं ना तो चार्ज कैरियर्स बढ़ रहा है। It's just like N type semiconductor and P type semiconductor. बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे, फोर्टीन चैप्टर में आने वाला है। इंप्योरिटी बढ़ाने का मतलब होता है कुछ और चार्ज कैरियर्स मिला देना, ऐसा समझिए। तो कुछ और चार्ज कैरियर मिला देने से एन बढ़ जाएगा, यानी आई बढ़ जाएगा। आई बढ़ गया तो रेजिस्टिविटी घट गई। तो वही चीज़ कह रहा है कि the resistivity of semiconductor can be decreased by adding small amount of suitable impurities. This last feature is exploited in use of semiconductor for the electronic device. अभी हटाया गया है। चलिए नेक्स्ट पर आते हैं three point eight, that is temperature dependence of resistivity. और यहाँ से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो बच्चा न्यूमेरिकल गारंटेड, गारंटेड न्यूमेरिकल्स। आइए, तो टेम्परेचर डिपेंडेंस ऑफ रेजिस्टिविटी देखा गया कि जैसे कि कोई टी टेम्परेचर पर रेजिस्टिविटी है तो उसका इक्वेशन कुछ ऐसा था, R T is equal to R T naught one plus alpha T minus में टी नॉट। और रेजिस्टेंस की रेजिस्टेंस की बात करो तो R T is equal to R T naught one plus alpha T minus में टी नॉट। ये क्या चीज़ है? ये बिल्कुल वैसा है जैसे क्लास इलेवेंथ में आपने थर्मल एक्सपांशन में पढ़ा था। क्या पढ़ा था याद है बच्चा? थर्मल एक्सपांशन में पढ़े थे ना कि टेम्परेचर चेंज होने के साथ साथ लेंथ भी चेंज हो जाता है। तो किसी टी टेम्परेचर पर लेंथ कंडक्टर का अलग था, फिर इनिशियल में अलग था। ये बिल्कुल वही बात हो गई कि कोई शुरुआत का टेम्परेचर टी नॉट है, जैसे मैं कहूँ दस डिग्री सेल्सियस, तो शुरुआत के टेम्परेचर में रेजिस्टेंस या रेजिस्टिविटी कह लीजिए, क्योंकि आर में ही रो एल अपॉन ए आएगा, एल और ए कटेगा तो यही आ जाता है। तो दोनों इक्वेशन को डायरेक्टली आप एक्सेप्ट कर सकते हैं, इनका कोई डेरिवेशन नहीं है और है भी नहीं, ठीक है। तो आर टी नॉट क्या है, टी नॉट टेम्परेचर पर रेजिस्टिविटी लिख लीजिए। तो इसका मतलब हुआ resistivity at T naught temperature, initial temperature पर। इनके काफ़ी अच्छे टेक्स्ट बुक में एग्जांपल्स भी हैं, इवन एक्सरसाइज में भी है जो हम करेंगे। और आर टी का मतलब हुआ resistivity of resistivity sorry resistivity at T temperature, बराबर। तो ये रेजिस्टिविटी है। अल्फा को जान लीजिए, coefficient of temperature coefficient, temperature coefficient, और इसका जो यूनिट है वह है बच्चा degree Celsius inverse. So degree Celsius inverse is the unit of alpha. Rho T uh, naught is the resistivity at T naught temperature. Rho T is equal to resistance resistivity at T temperature. Numerical से ज़्यादा मजा आएगा इसको समझने में। ये भी सेम बात है, खाली रेजिस्टेंस कर दीजिए यहाँ पर, रो के जगह पर रेजिस्टेंस। आइए इनके क्वेश्चन करते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, आपके टेक्स्ट बुक का एग्जाम्पल 3.3 है, एक्सरसाइज में भी तीन चार सवाल है जो हम करेंगे। An electric toaster, electric toaster समझते हो, इलेक्ट्रिक टोस्टर जो काम करता है, राइट। तो electric toaster uses nichrome for its heating element. अरे यार जिसमें सैंडविच वगैरह बनाते हैं, तो use nichrome for its heating element. When a negligibly small current passes through it, उसमें से कुछ स्मॉल अमाउंट करंट पास हो रहा था, negligible, its resistance at room temperature 27 degree Celsius is found to be 75.3। यानी आप ऐसा कह सकते हो कि आर टी नॉट या आर सत्ताईस इनिशियल टेम्परेचर पर जो रेजिस्टेंस है 75.3 ओम है, ऐसा गिवन वैल्यू। फिर when the toaster is connected to a 230 voltage, आप टोस्टर को कनेक्ट किया 230 वोल्टेज के साथ, the current settles after a few second, कुछ समय के बाद वो गर्म होगा और फिर करंट सेट हो जाएगा, स्टेडी करंट। तो स्टेडी करंट आगे बोला होगा, supply connected to 230 voltage, the current settles after few second to a steady value of 2.68, क्योंकि करंट पहुंचता है फिर स्टेडी हो जाता है। कितना करंट है, 2.68। तो यहाँ से मैं एक रेजिस्टेंस निकाल सकता हूँ V by I से, बट किस टेम्परेचर पे मुझे भी नहीं पता कि कितने टेम्परेचर पर वो गर्म होकर के सेट हुआ होगा, रेजिस्टेंस नहीं पता। तो आपसे ही बोलता है what is the steady temperature of the nichrome material. Temperature coefficient of resistance दे रखा है 1.7 ten raise to minus four degree Celsius inverse. It's very easy, question बड़े दिखते हैं बट बड़े आसान होते हैं, कॉन्सेप्ट का गेम है खाली। तो आप यहाँ पर क्या लगाइएगा, आर सत्ताईस सॉरी आर टी जो हमें चाहिए, और इनिशियल कंडीशन क्या थी, 27 डिग्री का सेल्सियस का टेम्परेचर था। One plus one plus alpha, उसके बाद क्या बच्चा करेंगे, टी जो हमें चाहिए माइनस 27 जो हमें दिया हुआ है। ओके, अब देखो बच्चा, आर टी आपके पास में वी बाई आई है, तो 230 divided by 2.68 is equal to R twenty seven, R twenty seven कितना, 75.3 प्लस आर ट्वेंटी सेवन यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा तो 75.3 इंटू अल्फा, अल्फा कितना था, अल्फा कितना था, two into ten, one point seven into ten to minus four into alpha, ये हो गया इसके साथ मल्टीप्लाई, फिर alpha seventy five point three into this and then T भी तो है। इतना बड़ा मैं क्यों कर रहा हूँ, उसको थोड़ा शॉर्ट करते हैं, रुको रुको रुको, इसको शॉर्ट करते हैं, कैलकुलेशन इतना बड़ा नहीं करेंगे। आर ट्वेंटी सेवन को नीचे ही ले लो, सबसे बेस्ट है। तो आर टी आपका वी बाई आई है, यानी कि 230 फिर 2.68 इंटू ये आर ट्वेंटी सेवन नीचे आएगा 75.3 माइनस में 1, ये वाला 1 इधर आ गया, is equal to alpha and then T minus में 27। पहले हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं है बॉस। तो ये पॉइंट को हटाऊंगा बच्चा लोग तो यहाँ पर 0 0 आ जाएगा, और इसे हटाऊंगा तो 1000 हो जाएगा। तो 230 गुणे 100 गुणे 10, दो सौ अड़सठ पचहत्तर सात सौ तिरपन माइनस में 1, ये जो भी आंसर आएगा, अल्फा की वैल्यू कितनी है 1.7 into ten power minus four and then T minus में 27। हो गया आसान, आप तो कर ही सकते हो। इसको सॉल्व करिए, उसमें से एक घटाइए, डिवाइड बाई ये कर दीजिए, प्लस 27 कर दीजिए, वेरी इजी मैथ्स। फिर से इसको सॉल्व करो, में से एक घटाओ, divide by one point seven ten to minus four करो और फिर 27 जोड़ दो, you will get the value of temperature in Celsius. समझ गए? ठीक है, चलिए बच्चा, तो ये आपका हो गया। तो ये आपका स-, 847 डिग्री सेल्सियस आएगा। चाहो तो आप इसी में 273 ऐड कर दो तो आपका कैल्विन भी हो जाएगा। ओके, अगले सवाल को करते हैं। पेज नंबर 92 पर है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, काफ़ी अच्छा है, again based on the same fundamental concept. The resistance of platinum wire of a platinum resistance thermometer at ice point. देखिए आइस पॉइंट का मतलब क्या हुआ, 0 डिग्री सेल्सियस, बर्फ का तापमान इतना ही होता है। यहाँ पर रेजिस्टेंस आपको दे रखा है 5 ओम। फिर कहता है स्टीम पॉइंट, स्टीम मतलब कि 100 डिग्री सेल्सियस, कितना रेजिस्टेंस है 5.23 ओम। उसके बाद कहता है when the thermometer is inserted in a hot bath, अब हॉट बाथ में थर्मोमीटर को डाल दिया तो रेजिस्टेंस निकल के आया इतना, बट कितना टेम्परेचर है वही नहीं पता। कितनी वैल्यू है 5.795 ओम।
तो अब हमें कैलकुलेट करना है कि टेम्परेचर ऑफ द बाथ, कोई अल्फा अल्फा कुछ नहीं दिया है। अब यहाँ पर प्योर कॉन्सेप्ट है, दिमाग का खेल है। टी टाइम पर टेम्परेचर का रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस जो है, टी टेम्परेचर पर रेजिस्टेंस आर टी है और जीरो डिग्री सेल्सियस पर आर जीरो है, तो वन प्लस अल्फा टी माइनस में ज़ीरो होगा, करेक्ट बच्चा? ध्यान दीजिए, तो आर टी माइनस में आर ज़ीरो, ये हुआ आपका R zero alpha and then T. तो एक कॉम्बिनेशन तो हमने टी और ज़ीरो का कर लिया, अब क्यों ना एक कॉम्बिनेशन हम आर हंड्रेड और ज़ीरो का कर लें, ध्यान से। तो आर हंड्रेड माइनस में आर ज़ीरो, बिकॉज इनिशियल तो यही है ना, तो एक बार ये इनिशियल है, ये फाइनल है, फिर ये इनिशियल है और ये फाइनल है, तो इनका एक कॉम्बिनेशन वाला इक्वेशन बना दिया, ये रहा, और इसका और इसका एक बनाया जो हमने ऊपर लिख ही दिया है। तो जहाँ टी टेम्परेचर है वहाँ हंड्रेड हो गया, इनिशियल आपका ये था ही, और ये आपका आर ज़ीरो अल्फा। ध्यान दीजिए यहाँ टी था तो यहाँ टी आ रहा है, यहाँ हंड्रेड है तो यहाँ हंड्रेड आएगा। कितना आसान हो गया। तो देखो अभी कट रहा है, कौन कट रहा है बच्चा लोग? ये मैं चंपक लाल गड़ा की तरह ऐसे क्यों किया हूँ, बैक पेन हो रहा है बाबा लोग, कोई दिक्कत नहीं है पढ़ाई। कट गया बच्चा लोग। So T is equal to क्या हो जाएगा, R T minus R naught. R T आपका five point seven nine five minus five, तो zero point seven nine five into hundred divided by R hundred minus this, तो फाइव पॉइंट टू थ्री। अब नॉर्मल कैलकुलेशन है, आप करिए इसे बच्चा, कमेंट में आंसर दीजिए, इतना तो आप कर ही सकते हैं। ये आपका आंसर केल्विन सेल्सियस। चलिए बच्चा डन, ये सवाल भी खत्म, आगे बढ़ते हैं। Electrical energy and power, wow मस्त टॉपिक है। इसे बहुत शॉर्ट में भी समझा जा सकता है बहुत प्यारे तरीके से, लेकिन आपके टेक्स्ट बुक की लाइन मुझे बहुत अच्छी लगी है तो मैं उसको थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ बढ़िया से। देखिए ध्यान से, आते हैं थोड़ा टेक्स्ट बुक में आते हैं। ढिचकियाँ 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 ढिचकियाँ, ये रहा, ये देखिए इलेक्ट्रिकल पावर के एनर्जी के फॉर्मूले में इन्होंने कुछ डेल्टा के minus delta U, P O T pot मतलब घड़ा होता है, लेकिन यहाँ पोटेंशियल एनर्जी है, कुछ तो किया हुआ है, काफ़ी बढ़िया सा दिख रहा है मुझे। तो मैं इसे आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा अपनी भाषा में भी और फिर आपकी टेक्स्ट बुक की भाषा में भी, और दोनों के मिलन से हम बहुत अच्छा सा फॉर्मूला निकालेंगे। और लास्ट में यहाँ पर एक बड़ी प्यारी सी बात लिखी गई है, ये, ये कुछ P C I square R C, इसको भी मैं आपको अपनी लैंग्वेज में समझाऊंगा और आपको मज़ा बहुत आएगा, ठीक है। तो चलिए इसको समझते हैं, फिर थ्री पॉइंट टेन में जाएंगे। तो सबसे पहले इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या है और पावर क्या है, इसको समझने के लिए आप एक सिंपल सा फंडा समझिए।
जैसे मान लो कि ये आपके पास में एक सर्किट है, जाहिर सी बात है सर्किट है तो उसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, और उस सर्किट को आपने कनेक्ट किया है किसी वी वोल्टेज की बैटरी के साथ। आपसे मैं एक सवाल पूछूं, अगर मैं वी वोल्टेज की बैटरी ना दूं तो क्या इसमें से कोई भी करंट चल सकता है? आप बोलोगे सर क्या मजाक कर रहे हो सर, ये तो सोर्स हुआ ना, तो करंट तो आ ही नहीं सकता। आंसर है यस। बिना सोर्स के हम पावर की चर्चा ही नहीं कर सकते, क्योंकि पावर का मतलब होता है एक तरीके से ताकत, सर्किट की ताकत, और सर्किट की ताकत आती है सोर्स से। जैसे एक बैटरी लगाते हैं तो वो बैटरी कितना पावरफुल है उसके वोल्टेज डिफरेंस पर डिपेंड करता है, है ना। 100 वोल्टेज की वोल्टेज डिफरेंस है उसका अलग ताकत है, 400 वोल्टेज का वोल्टेज डिफरेंस है तो उसका अलग ताकत है। सो किसी भी बैटरी की ताकत यानी पावर मतलब स्ट्रेंथ हम इस तरीके से मापते हैं। हाँ जी बच्चा, तो मैं ये कह रहा था कि इस सोर्स के बगैर ताकत आ ही नहीं सकती सर्किट में, है ना। तो बेसिकली ये एक सोर्स दे रहा है, करेक्ट, और यहाँ पर रेजिस्टेंस है और ये करंट है। अच्छा, अब जरा सोच के देखो कि ये जो सोर्स दिया गया है ये अल्टीमेटली करंट को लाने के लिए सपोर्ट क्या कर रहा है, तो चार्ज को चलाता है। इस कंडक्टर में चार्ज को क्या चला रहा है, मूव, मूव करा रहा है। तो as per the formula of potential V is equal to W by Q, so W is equal to Q into V, यानी कितना काम किया है सर्किट ने, W जितना Q into V, ये फॉर्मूले के हिसाब से। और Q क्या है बच्चा आप लोगों का अल्टीमेटली I T, और ये आपका W। तो W बराबर आ रहा है बच्चा पार्टी I T into V। ध्यान से समझिएगा, V के जगह पर हम एज पर ओम्स लॉ लिख सकते हैं W is equal to I T और V के जगह पर I R। So W आपका हो गया I square R and then T। और ये जो W by T है, general physics, work upon time, कितना काम किया गया इस चार्ज के ऊपर, वही तो पावर है। तो इसी को P कहा जाता है और फॉर्मूला निकल के आ गया I square R। There are different different forms of this power. I square R में अगर मैं I के जगह पर ओम्स लॉ लगाऊं तो देखिए ये R से कटेगा तो V square by R होगा। So this is P is equal to V square by R. और इसका दूसरा भी फॉर्मेट हो सकता है, P बराबर I square R को मैं ऐसे तोड़ दूं I I into R, इसे हम वोल्टेज बोल देंगे, सो V into I हो जाएगा। So we have a three different equations of power, V into I, आई स्क्वायर आर, ये रहा I square R, I square R निकाल ही दिया हमने। और, और कौन था, पी बराबर वी स्क्वायर बाई आर, कहाँ गया, ये रहा, P is equal to V square by R. तो this is the second form, this is the third form and the first form. इसी को जूल्स लॉ भी कहा जाता है, क्योंकि पावर के कॉन्सेप्ट में रेजिस्टेंस का बहुत बड़ा खेला है। ये जो रेजिस्टेंस है ना बच्चा, यहीं से पावर डिसिपेट हो रहा है। ये जो बैटरी दे रही है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी दे रही है, और यही इलेक्ट्रिकल एनर्जी डिसिपेट हो रहा है हीट के फॉर्म में, जिसे हम पावर कह रहे हैं। सोच के देखो, यहाँ पर एक बल्ब लगा है, पीली वाली बल्ब, उसमें टंगस्टन का फिलामेंट होता है। तो जैसे आप इसे किसी बैटरी के साथ जोड़ते हो तो फिलामेंट गर्म होता हुआ दिखता है, है ना, टंगस्टन का बना होता है, तो वो गर्म होता है। गर्म होता है तो क्या छोड़ रहा है आपको, आप बोलते हो पावर, 20 वॉट का बल्ब है ऐसा बोलते हो ना, तो इसका क्या मतलब हो कि एक सेकेंड में वो 20 जूल जितनी ऊर्जा आपको दे रहा है। बट ये जो गर्मी पावर आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है, इसको जिस बैटरी से आपने जोड़ा है वहाँ से आ रहा है। तो हम बैटरी से जोड़ जोड़ रहे हैं वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है, और वही इलेक्ट्रिकल एनर्जी डिसिपेट होती है in the form of heat, जिसे हम क्या कहते हैं, पावर कहते हैं। इसी चीज को आपके टेक्स्ट बुक में कैसे एक्सप्लेन किया जा रहा है उस पर भी चर्चा कर लेते हैं। This is the simplest version, काम की चीज यही है, थियरी यहाँ से लिखने को आता नहीं है, बट एक बार जरा टेक्स्ट बुक के पॉइंट्स पर आते हैं, आपको मजा आएगा, फील आएगा, ठीक है। जरा देखिए ध्यान से। तो इन्होंने टेक्स्ट बुक में क्या कहा बच्चा, उस पर नजर दौड़ाते हैं। इन्होंने कहा कि कंसिडर करिए, पढ़ते हैं, कंसिडर करिए कंडक्टर के बारे में, ठीक है, with, uh, end points A and B in which a current I is flowing from A to B. चलिए कंडक्टर लेते हैं, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, जिसमें करंट फ्लो कर रहा है ए से बी की तरफ, यानी कि ए का वोल्टेज ज़्यादा होगा, बी का वोल्टेज कम होगा, हायर पोटेंशियल पर है लोअर, तभी तो करंट ऐसे चल रहा है, ठीक है। Since the current is flowing from A to B, so VA greater than VB and the potential difference across AB is VA minus VB. अब इन दोनों का अगर हम पोटेंशियल डिफरेंस लेंगे तो VA minus VB greater than 0 होगा, क्योंकि ये हायर है ये लोअर है, तो 0 से बड़ा हुआ, ये बात भी यहाँ तक सही है। फिर क्या कहता है कि मान लीजिए डेल्टा टी टाइम इंटरवल है, अमाउंट ऑफ चार्ज क्यू कैसे निकालते हैं, I T से, इतना आई डेल्टा टी जितना चार्ज, डेल्टा क्यू जितना चार्ज ट्रेवल किया ए से बी, ए से बी में इतना चार्ज ट्रेवल किया, ठीक है। So the potential energy of the charge at A, अब पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालते थे याद करिए, पोटेंशियल एनर्जी सेकंड चैप्टर में या फिर डब्ल्यू कैसे निकालते थे, Q into voltage at that particular point. तो ए पॉइंट पर यहां पर पोटेंशियल एनर्जी इस चार्ज का क्या हुआ, Q into V A, और यहाँ पर क्या हो गया Q इंटू वी बी। तो उन्होंने कहा A से B पर जाने पर पोटेंशियल एनर्जी में चेंज कितना आया, तो हम कैसे निकालते हैं, फाइनल पोटेंशियल एनर्जी माइनस में इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी। तो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी आपका डेल्टा क्यू वी बी है और डेल्टा क्यू वी है, डेल्टा क्यू कॉमन करा, now V B minus V A, तो V B minus V A आपका क्या आ जाता है माइनस, इसी को हमने वोल्टेज डिफरेंस से वी से डिनोट कर दिया। माइनस क्यों आया बापू, क्योंकि V A minus V B greater than zero था, तो V B minus V A क्या होगा, माइनस में आ जाएगा। तो जरा देखिए आपका जो डेल्टा क्यू है वो I delta T है, और ये जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी आया वो माइनस आ रहा है। क्या मतलब है माइनस आने का, समझिए पूरा खेला, बहुत मजा आएगा। ये जो आपका पोटेंशियल एनर्जी माइनस आया उसका क्या मतलब है, पोटेंशियल एनर्जी धीरे धीरे घट रहा है। ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि मेरे जान बच्चा लोग, जब हम कंडक्टर में से चले ना तो उस कंडक्टर के अंदर लगातार पॉजिटिव आयंस के साथ इलेक्ट्रॉन का टक्कर हुआ, तो जब इलेक्ट्रॉन्स के साथ टक्कर हुआ तो रुकने की कोशिश किया, मतलब पोटेंशियल एनर्जी घट रही है। And as per the law of conservation of mechanical energy, conservation of energy क्या कहता है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, वो ये कहता है भैया कि E बराबर में K प्लस U, यानी पूरी दुनिया की ब्रह्मांड की जो मैकेनिकल एनर्जी वो हमेशा कांस्टेंट होती है। यानी अगर आप delta K plus delta U निकालोगे तो change in mechanical energy zero होता है, तो जो डेल्टा के होता है वो आपका माइनस में डेल्टा यू होता है। मतलब पोटेंशियल एनर्जी घट रही है तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा, और वही हुआ कि पोटेंशियल एनर्जी घटता है काइनेटिक एनर्जी बढ़ता है, क्योंकि वाइब्रेशन बढ़ रहा था, और वही kinetic energy in the form of heat release होता है लाइट के फॉर्म में, प्रकाश के फॉर्म में। तो ये जो आपका डेल्टा यू आया वो कितना था, Q इंटू वी के बराबर, यही था ना, Q इंटू वी के बराबर। तो ये माइनस ऑलरेडी था तो ये प्लस हो जाएगा, I delta T and then V, यही था ना बच्चा। और ये डेल्टा के को हम क्या कह सकते हैं, W। तो कुल मिलाकर के चीज़ें वही आ जा रही हैं, देखिए Q into V, I T into V, I T into V. तो प्रूफ करने के अलग अलग तरीके हैं। फिर V के जगह पर आप I R लिख दो तो पावर निकल के यहाँ से भी वही आएगा, आई स्क्वायर आर. तो किताब वाले ने क्या किया है, आपके एनसीईआरटी ने लिखी बहुत अच्छी बात है, थोड़ा डीप डाइव करवाया है कि ऐसा क्या हो रहा है उसके अंदर। तो इसके अंदर क्या हो रहा है कि पोटेंशियल एनर्जी घट रहा है, जिससे काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है। काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है तो वही काइनेटिक एनर्जी रिलीज होती है लाइट के फॉर्म में। तो this is the concept of electrical energy and power. चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम करेंगे 3.10, बहुत अच्छा topic, cells, EMF and internal resistance. अच्छा हाँ, एक वो आपके टेक्स्ट बुक वाली बात जो सबसे लास्ट में लिखी गई है कि पावर के फॉर्मूले में अगर आप देखोगे तो आई स्क्वायर आर है, P बराबर में वी स्क्वायर बाई आर है, P बराबर वी इंटू आई बनाया तो गया है, लेकिन हर जगह पर रेजिस्टेंस का बहुत बड़ा इंपैक्ट है, क्योंकि जब तक रेजिस्टेंस नहीं होगा लाइट आपको मिलेगी नहीं। अब जो टेक्स्ट बुक का वो लास्ट वाला लाइन लिखा हुआ था उसको समझाता हूँ, ये आपको सातवें चैप्टर में भी समझने को मिलेगा, बट अभी आप समझ लोगे तो आनंद आ जाएगा। इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन जहाँ पर बिजली बनाई जाती है बच्चा, सप्लाई बनाई जाती है, जैसे पावर मान लीजिए 1000 वॉट की बिजली बनाई गई, इसका क्या मतलब हुआ, 1000 जूल पर सेकेंड। तो जिस भी कंपनी ने, टाटा ने, बिरला ने, अंबानी जी ने, जितने जिसने भी इलेक्ट्रिक स्टेशन पे पावर को जनरेट किया, ठीक है, तो वो पावर 1000 जूल पर सेकेंड सरकार चाहेगी या वो कंपनी चाहेगी कि इतना ही शहरों तक पहुंचे। शहरों तक पहुंचता कैसे है? आपने कभी ट्रेन में यात्रा की है तो आपने देखते देखे होंगे कि लंबे लंबे ऐसे वायर्स होते हैं, ऐसे हाई टेंशन के वायर होते हैं। ये बड़े बड़े केबल से एक स्टेट से दूसरे स्टेट तक पहुंचाया जाता है। और बेसिकली जो हाई टेंशन वाले वोल्टेज लाइन होते हैं, ये जो घनी बस्ती होती है, पॉपुलेशन एरिया होता है, उससे दूर होता है, खेतों के थ्रू होते हैं दूर दूर से, जहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा ना हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई टेंशन के होते हैं। सवाल यही पूछा जाता है कि हाई टेंशन के वायर क्यों होते हैं? हाई टेंशन मतलब हाई वोल्टेज के वायर क्यों होते हैं? इसका सबसे बड़ा कारण है इस पावर के मिनिमाइजेशन को रोकने के लिए, क्योंकि आपको केबल तो चलाना ही लेना ही पड़ेगा, बिना केबल के आप पावर को हवा में नहीं भेज सकते। It needs a source, तो केबल लेना पड़ेगा। जैसे ही आप केबल का यूज़ करोगे तो हज़ारों किलोमीटर दूर होता है। आप सोचिए उत्तर प्रदेश से गुजरात 1200 किलोमीटर है। अब मान लो कि गुजरात में नर्मदा नदी काफ़ी फेमस है, काफ़ी बड़ी है, वहाँ पर टरबाइन लगा है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की गई। अदानी साहब भी हैं और टाटा साहब भी हैं, टाटा साहब रतन टाटा सर हैं, रतन टाटा सर के लिए ह्यूज रिस्पेक्ट, अदानी साहब के लिए थोड़ा कम, दोनों अपने अपने लेजेंड है, ठीक है। तो रतन टाटा सर की कंपनी और बोल रही कि मैं भी उत्तर प्रदेश तक सप्लाई करूँगी योगी के राज में, और इधर से अदानी साहब कह रहे हैं कि आला भाई हुपण करी सकिस। तो मोदी जी बोलते ठीक है दोनों कर लो, लेकिन दोनों पावर का लॉस कम से कम करो। तो सबसे पहले अदानी साहब आते हैं, अदानी साहब आते हैं, वो बड़ा सा केबल, मान लो चलो केबल जो उन्होंने लगाया उत्तर प्रदेश तक, उस केबल का रेजिस्टेंस समझना बड़ा मज़ा आएगा, दस ओम है, मान लिया दस ओम है, बराबर। तो अदानी साहब ने बोला कि मैं ये जो हज़ार है उसको इस तरीके से भेजूंगा, P बराबर V into आई के हिसाब से। इन्होंने बोला कि मैं करंट को सौ रखूँगा और वोल्टेज को भी सौ रखूँगा, नहीं ये तो सौ नहीं, कितना हो गया सौ, कितना करूँ दस है ना। तो ये आपका कितना हो गया बच्चा लोग, करंट को दस और वोल्टेज को सौ, तो भी हंड्रेड इंटू टेन कितना होता है, एक हज़ार जूल पर सेकेंड होता है, ऐसा अदानी साहब ने बोला। तो चलिए यहाँ के कैलकुलेशन समझते हैं। अदानी साहब ने बोला, तो ऐसा बोलने पर अदानी साहब के कैलकुलेशन को ठीक करने के लिए मोदी जी की टीम बैठी और बोली ठीक है हम कैलकुलेशन करेंगे। इतने में रतन टाटा सर की टीम आई, उन्होंने बोला नहीं भैया हम तो V into आई के हिसाब से वोल्टेज को रखेंगे 500 और करंट को रखेंगे, ये कितना होगा, पाँच टू, तो भी देखो 1000 हुआ। अब जरा दोनों में डिफरेंस समझना। रतन टाटा की इंजीनियरिंग टीम ने कहा था कि मैं 1000 सप्लाई हम ऐसे करेंगे, अदानी साहब ने कहा था ऐसे करेंगे। अब मोदी जी की टीम आ गई, मोदी जी के इंजीनियर की टीम आई, उन्होंने कहा अच्छा अदानी साहब आपके यहाँ पे लॉस कितना हो रहा है पता है, as per the formula phi square R, because जो केबल यूज़ किया जा रहा है उसका रेजिस्टेंस 10 है, तो तुम्हारे में करंट 10 है, 10 का स्क्वायर करेंगे 100 इंटू रेजिस्टेंस 1000 वॉट, तो आपका रास्ते में ही लॉस हो गया। आपके इंजीनियर बेकार है, आपके इंजीनियर बेकार है, क्योंकि 1000 तो रास्ते में ही लॉस हो जाएगा। वही मोदी जी ने कैलकुलेट करा इनका, तो P बराबर में आई स्क्वायर आर के हिसाब से 2 का स्क्वायर 4 और रेजिस्टेंस कितना बाबू लोग, रेजिस्टेंस 10, तो 10 चौके 40, यानी कि इनकी जो टीम थी वो लॉस कर रही है 40 और भेज रही है 960 वॉट. योगी सरकार भी खुश, मोदी जी भी खुश, खुश खुश। आई होप आपको इस कैलकुलेशन से ये समझ पड़ा होगा कि good engineers are very very important. <laughs> ठीक है, और अदानी जी खाली बिजनेस करते हैं, दिल से काम करते हैं क्या पता नहीं, चलिए नो कमेंट्स। तो आई होप आपको ये समझ पड़ा होगा। क्या समझ पड़ा कि जो भी इलेक्ट्रिकल पावर स्टेशन पर बिजली बनाई जाती है उसको high tension, high supply voltage पर रखा जाना बहुत सही होता है, क्योंकि जितना ज़्यादा वोल्टेज रखोगे, वोल्टेज कम होगा तो करंट ज़्यादा होगा, करंट ज़्यादा होगा तो as per I square R के हिसाब से लॉस ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ तो पूरी तरह से लॉस हो गया। अब सोचो वो मूर्ख आदमी जो कहता होगा कि मैं वोल्टेज को 1 रखूंगा और करंट को मैं 1000 कर दूंगा। हाई वोल्टेज का मतलब ये नहीं होता है बच्चा कि करंट भी ज़्यादा है। P बराबर VI में पावर देखा जाता है कि कितना वॉट बिजली आप भेज रहे हो, सरकार कितना यूनिट बिजली आपके घरों तक पहुंचा रही है। तो वोल्टेज को ज़्यादा रखने से करंट कम हो जाता है, वोल्टेज ज़्यादा है इसीलिए हाई टेंशन की सप्लाई कहा जाता है। और हाई टेंशन की सप्लाई को शहर से थोड़ा दूर रखते हैं, क्योंकि कभी भी मान लीजिए कोई मौसम खराब हुआ, बिजली गिरा, तार गिरा, तो लेने के देने हो जाएंगे। कई बार आपने ऐसा सुना होगा कि पूरा का पूरा खेत खलिहान चल गया, वो इसी की वजह से होता है। हाई टेंशन सप्लाई के वायर्स होते हैं, गिर जाता है और फिर प्रॉब्लम हो जाती है। Got the point? Yes. अच्छा, कई अफवाह भी होती है, कई लोग कहते हैं खुले में मूत्र विसर्जन ना करें, पर कुछ लड़के होते हैं धूर्त, वो अक्सर क्या करते हैं, हाई टेंशन वोल्टेज के नीचे करते हैं। किसी दिन हाई टेंशन वोल्टेज के नीचे लेवा जाओगे, समझ रहे हो ना क्यों लेवा जाओगे। सो ट्राई टू अंडरस्टैंड, खुले में मूत्र विसर्जन ना करें, नहीं तो थ्री इडियट की तरह झटका लगेगा। पढ़ाते पढ़ाते बाबा एसएसपी ज्ञान भी दे देते हैं आप लोगों को। चलिए ठीक है, समझ गया ना क्या कहना चाहते हैं। हाई टेंशन है, खींच लेगा, जैसे ही हाँ लीकेज होगा मतलब निकलेगा, लेवा जाओगे, तो ध्यान रखना क्योंकि बहुत ज़्यादा उसका वोल्टेज टेंशन होता है। So this is the way to understand this things. आइए अब समझते हैं cells, EMF and internal resistance. Cells का मतलब होता है बच्चा बैटरी, उसी को टेक्निकली ईएमएफ कहा जाता है। अब ईएमएफ का जो फुल फॉर्म होता है उसको पकड़ो, इसका मतलब होता है इलेक्ट्रोमोटिव force. Full form से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फुल फॉर्म पे आते ही इतना समझ में आता है कि इलेक्ट्रॉन को मिलने वाला फोर्स, इलेक्ट्रॉन के मोशन को मिलने वाला फोर्स। कोई भी जो बैटरी होती है बच्चा वो केमिकल से बनी होती है। किससे बनी होती है? केमिकल से बनी होती है। जैसे अभी ये केमिकल वाली बैटरी आप देखो तो उसमें एक इलेक्ट्रोलाइट होता है, ठीक है, S two S O four ही ले लो, एक रॉड पूरी तरह से प्लस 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 हो जाता है, दूसरा वाला रॉड क्या होता है, S O four two minus तो माइनस माइनस हो जाता है। अब अगर मैं इसको ऐसे किसी रेजिस्टेंस या किसी लाइट के साथ कनेक्ट करूँ तो ये चालू हो जाएगा, बराबर। तो यहाँ पर जो होता है सारा का सारा प्लस प्लस जमा होता है, यहाँ माइनस माइनस जमा होता है, तो बेसिकली इसमें केमिकल है। अब अगर ये केमिकल इसको इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं तो इसका रेजिस्टेंस भी होगा, इसी रेजिस्टेंस को बच्चा electric, uh, internal resistance of the battery कहा जाता है, ठीक है। अब ये तो हमने जो रिप्रेजेंट किया वो आपके टेक्स्ट बुक में भी है, बट थोड़ा आपको बढ़िया समझाता हूँ जो कि आपके NEET और जेई और सीबीएसई में काम आएगा। तो किसी भी सेल को इस तरीके से रिप्रेजेंट करता है। सेल रहेगा तो हमेशा स्मॉल are रहेगा, ईएमएफ को इसे रिप्रेजेंट करता है, स्मॉल are मतलब इंटरनल रेजिस्टेंस। और ये चीज़ क्या है, ये बैटरी का रेजिस्टेंस नहीं है, this is wire का रेजिस्टेंस। अब देखिए ध्यान से, ये बैटरी का प्लस, ये बैटरी का माइनस, बैटरी के प्लस से क्या चलना शुरू हुआ, डिचकियाँ करंट, ठीक है बच्चा। जब ये करंट यहाँ से पास होगा तो according to the Ohm's law V बराबर I R जितना टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस इतना वोल्टेज ड्रॉप होगा। ओके, सो ये जो आई है according to Ohm's law, I बराबर क्या, वोल्टेज अपॉन में रेजिस्टेंस। वोल्टेज हमारा क्या है, ईएमएफ है, और रेजिस्टेंस कैपिटल आर और स्मॉल are है, कैपिटल आर प्लस आर क्योंकि सीरीज में है। ओके, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करिए, so I capital R plus I small R is equal to E. ये देखो ये I R, ये I R क्या बनेगा, वी बन जाएगा। तो यहाँ से फॉर्मूला निकल के आ रहा है V is equal to V plus I R is equal to E, इसलिए V बराबर में E minus में I R. बहुत इंटरेस्टिंग रिलेशन है ये, बहुत इंटरेस्टिंग रिलेशन। वास्तव में ये जो ई एम एफ है, अगर मैं इसको सब्जेक्ट बनाता हूँ तो वो है V plus I R, ये वाला। टेक्स्ट बुक में ये दिया रहता है, ये मेन इक्वेशन है, बट ये मेन नहीं, मेन ये है। यहाँ पर अगर 100 वोल्टेज का बैटरी आप लेके आए तो वो 100 वोल्टेज दो चीज़ों में ड्रॉप होता है। एक जो उसका खुद का इंटरनल रेजिस्टेंस है, जब करंट उसमें से पास होगा तो I R voltage drop होगा, और दूसरा जो हम वायर लगा रहे हैं उसमें कुछ वोल्टेज ड्रॉप होगा। अगर मुझे इसका वोल्टेज ड्रॉप चाहिए तो मुझे इसमें से इसको माइनस करना है, ई माइनस I R. ध्यान से देखिए तो ये भी वोल्टेज है, ये भी वोल्टेज है और ये भी वोल्टेज है, लेकिन ये वी क्या है, तो इसको हम कहेंगे टीपीडी, यानी कि टर्मिनल Potential difference, terminal potential difference यानी यहाँ पर जो पोटेंशियल का डिफरेंस है वो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस। आर क्या है? तो आर है बच्चों इंटरनल रेजिस्टेंस, और आई क्या है? तो आई है आपका करंट पासिंग थ्रू नेटवर्क और द सर्किट, बराबर। आप टेक्स्ट बुक पढ़िएगा तो उसमें एक बहुत अच्छी लाइन लास्ट में लिखी है कि किसी भी बैटरी से मैक्सिमम करंट कितना जा सकता है। यार बैटरी को आप यूज़ में ही मत लो, तो शुरुआती समय में जो उसका मेन करंट होगा वही उसका मैक्सिमम करंट है। बैटरी यूज़ में ही नहीं है मतलब कैपिटल आर नहीं है, कैपिटल आर आपका ज़ीरो है। अगर कैपिटल आर आपका ज़ीरो है मेरी जान, तो ये ज़ीरो है, तो फिर ई बराबर I R, यानी maximum current through the battery is can be E by small R. But हमेशा किसी भी बैटरी में मैक्सिमम करंट से हमेशा जो करंट चलने वाली होती है उसको कम रखा जाता है, क्योंकि अगर मैक्सिमम करंट चलेगा तो बैटरी डैमेज हो सकती है, इसलिए मैक्सिमम करंट से हमेशा उसको बनाए इस तरीके से जाता है कि उसकी वैल्यू कम रखते हैं। This is the last line from your text book from this topic, जरूर रीड करिएगा, पेज नंबर 93 पर है। क्लियर? तो ये आपका हो गया मैक्सिमम करंट कितना चल सकता है। This is the relation between terminal potential difference and EMF. एक बहुत ही प्यारा सा सवाल जो कि NEET और जेई के लिए है। NEET तो आपका आराम से निकल जाएगा अगर आप मेरे लेक्चर्स देख रहे हो बच्चा, जेई मेंस भी निकल जाएगा, but for advance you need to do lot of question practice, concept यहाँ से कर लो, सब हो जाएगा आपका। तो NEET, JEE mains, KVPY, NTSE जो आप देना चाहो कर सकते हो, और CBSE बोर्ड। ये जो सिचुएशन आप देख रहे हो वी बराबर ई माइनस में I R ना, ये डिस्चार्जिंग कंडीशन है, बैटरी आपकी ख़त्म हो रही है। वी बराबर में ई माइनस I R में बैटरी आपकी ख़त्म हो रही है। लेकिन अगर आप यही बैटरी को चार्जिंग करोगे तो आपका जो वी है वो बढ़ने लगेगा, ई प्लस I R होगा। ये चीज़ क्या है? ये चीज़ बिल्कुल ये बात की तरह रिप्रेजेंट करता है कि जैसे हमारे पास में ये एक रिमोट है, इस रिमोट में एक बैटरी लगी है, कहाँ लगी है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये दोनों बैटरी लगी है। इस बैटरी को कहा जाता है secondary cell, primary cell. Primary cell वो सेल होते हैं जिनको यूज़ करो फेंक दो, ऐसे बैटरी फेंक दिए जाते हैं। लेकिन एक होता है secondary cell. Secondary cells are those cells जिसको वापस चार्ज किया जा सकता है। कार की बैटरी, किसी बाइक की battery, these are those kind of battery जिसको आप वापस क्या कर सकते हो, चार्ज कर सकते हो और उसका यूज़ कर सकते हो। तो आप यहाँ पर नोट डाउन कर लीजिए, discharging of the battery V बराबर E minus I R, charging of the battery V बराबर ई प्लस I R.
बताइए, शुक्ला जी ने पंखा ही बंद कर रखा था, एसी बंद कर रखा था, प्राण निकल गए, बट मज़ा आ गया बच्चा। 3.10 तक हो गया। Cells in series and cells in parallel को पढ़ने के लिए हमें पहले किरचॉफ रूल समझना होगा। हम पहले 3.12 करेंगे, फिर 3.11 पर आएंगे। चलिए अब किरचॉफ रूल्स, NEET में इसके डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, बोर्ड में इस पर से भी सवाल आते हैं, तो बहुत बच्चों को तकलीफ देता है ये किरचॉफ रूल्स। मेरे बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस हैं, सेपरेट वीडियोस भी हैं, बट यहाँ पर जो मैं आपको बताऊंगा, मैं I am telling you, जो मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ बच्चा, this is the best best ever record video of the history of YouTube. अगर आपने तो ध्यान से पूरा लेक्चर देख लिया ना, आपका पूरा Current Electricity हो जाएगा। अब मैं किरचॉफ रूल आपको समझाता हूँ। किरचॉफ एक साइंटिस्ट का नाम है, उन्होंने सर्किट के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के अलग अलग आसान तरीके बताए। सर्किट से करंट निकालना है तो आई बराबर वी बाई आर सबको पता है, ओम्स लॉ। लेकिन कॉम्प्लिकेट सर्किट जब हो जाता है, बहुत सारे वायर्स होते हैं, तब किरचॉफ रूल बड़ा हेल्पफुल हो जाता है। तो ये दो तरह का रूल देते हैं साहब जी हमारे। एक होता है किरचॉफ का करंट रूल, जिसे हम के सी एल कहते हैं, full form Kirchhoff's current law. बड़ा सिंपल होता है, मेरी भाषा में याद रखिए। इस रूल के हिसाब से कभी भी जहां पर दो से ज़्यादा वायर मिलते हैं उन जगह पर इनकमिंग करंट हमेशा आउटगोइंग करंट के सम के बराबर होता है। यानी कि आप ऐसे याद रख सकते हैं, number of incoming current is equal to number of outgoing current. यानी इनकमिंग करंट आपका आई है, आउटगोइंग करंट आपका I one plus I two plus में आपका I three है। इसी को आपके टेक्स्ट बुक में ऐसे लिखा होता है, I minus में I one minus में आई टू माइनस में I three equals to zero. The algebraic sum of all the current at the junction is zero. Statement याद रखिए, algebraic sum of all the currents at the junction is always zero. यानी कि सभी करंट जंक्शन पर आने वाले, जो इनकमिंग है उसको प्लस ले लिया, जो आउटगोइंग है माइनस ले लिया, इक्वल्स टू जीरो। तो ये रूल होता है। अब इसमें एक मार्क्स का एमसीक्यू बनता है कि यहाँ पर ऐसा होने के पीछे का कारण है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, क्योंकि जितना समय पे जितना चार्ज आ रहा है उतना ही जाना चाहिए। 100 कूलम आया, अगर इसमें से 20 गया, इसमें से 30 गया, तो इसमें से 50 जाएगा। 100, 20, 30, 50, 50, 100। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि यहाँ से 100 आ रहा है तो जाएंगे 101 या 99, ना कम हो सकता है ना ज़्यादा हो सकता है। It always remains constant. Is it clear बच्चा? तो किस बात पर डिपेंड करता है? कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पर। ये आपके एमसीक्यू आए हुए हैं। चलिए, तो ये आपका हो गया के सी एल। अब समझते हैं हम लोग K V L, K V and then L, and this is very very interesting, Kirchhoff's voltage law. ये हमेशा लूप में लगता है, इसे लूप लॉ भी कहा जाता है। ये क्या बताता है उसको समझने के लिए एग्जाम्पल का समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे मान लीजिए मेरे पास एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पर एक बैटरी है, यहाँ पे वापस एक रेजिस्टेंस है, ये आर वन एक are to, दो तीन एग्जाम्पल भी करेंगे बच्चा, चिंता मत करिए। ये वी है और इस सर्किट से चलने वाली करंट कुछ इस तरीके से है। वैसे भी सर्किट से चलने वाली करंट प्लस से बैटरी से चल के कहाँ जाती है, बैटरी के माइनस में जाती है। तो किरचॉफ के वोल्टेज लॉ को समझने के लिए आपको दो चीज़ें याद रखनी है। बैटरी का डायरेक्शन, बैटरी में जो छोटा डंडा होता है वो माइनस होता है, बड़ा डंडा जो होता है वो प्लस होता है। और करंट का डायरेक्शन देखते हुए रेजिस्टेंस के एंडिंग पर मार्किंग करिए। करंट जहाँ से घुसा वो प्लस, जहाँ से निकला वो माइनस। करंट जहाँ से घुसा प्लस, जहाँ से निकला माइनस। भाई ऐसे ही तो करंट चल रहा है। एक बार आपने ये दो चीज़ कर लिया, बैटरी का मार्किंग और करंट की डायरेक्शन का marking, then what you have to do, आप अपनी एक फिक्स डायरेक्शन सर्किट में चुन लीजिए, सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैंने ये चुना है तो मैं यहाँ से यहाँ जा रहा हूँ यानी कि प्लस we, फिर मैं इधर गया मतलब कि माइनस में I R to, फिर मैं ऐसे गया मतलब कि माइनस में I R one is equal to zero कर दीजिए, तो वी बराबर में I R one plus में I R to. ध्यान से देखो तो ओम्स लॉ ही तो है, यहाँ का पूरा वोल्टेज इसमें और इसमें खर्च होगा, I R one plus I R two, भाई वही तो है, बस एक तरीका है क्वेश्चन को आसान बनाने का, ठीक है। तो ये आपका किरचॉफ का वोल्टेज लॉ है। इसका स्टेटमेंट क्या होगा, the algebraic sum of all the EMF, all the algebraic sum of all the potential difference of the closed circuit is always equal to the product of current and resistance passing through the circuit. ये देखो, ये सम ही तो है, I R I R I R sum हुआ ना, तो algebraic sum of all the current and resistance, product of algebraic sum of current and resistance, and this V is what, total battery और the total potential difference of the circuit. यहाँ पर बच्चा याद रखिएगा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगता है, क्योंकि बैटरी आपको देती क्या है बेसिकली एनर्जी। ये 100 जूल दे रही है ना, तो अगर 100 जूल दे रही है तो यहाँ 50 जा रहा है तो यहाँ 50, अगर ये 100 जूल दे रही है ये 20 तो ये 80। अगेन जैसे यहाँ था 100 कूलम, 100 कूलम रहेगा, वैसे यहाँ पर जैसे हम 100 जूल दे रहे हैं तो वो 100 जूल रहेगा ना, वो 100 जूल 99 होगा ना ही वो 100 जूल 101 जूल होने वाला है। इनके कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं, आपके टेक्स्ट बुक के भी एग्जाम्पल लेंगे, बट एक बेसिक एग्जाम्पल लेते हैं जिसकी बड़ी चर्चा रहती है मार्केट में और ये आता ही आता है। जैसे बच्चा मान लीजिए ये एक रेजिस्टेंस दिया है, ये बैटरी का वोल्टेज है, ये आपका 10 ओम, ये आपका 2 वोल्टेज, ये आपका 20 ओम, ये आपका बी, ये आपका ए।
ओके बच्चा, तो हम बात कर रहे थे कि यहाँ पर ए और बी पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालने की। तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले क्या बताया कि बैटरी और डायरेक्शन ऑफ करंट ही मैटर करता है। आपने बैटरी देखनी है, बैटरी के माइनस और प्लस को पकड़ लो और करंट के डायरेक्शन से जहाँ पर वो रेजिस्टेंस में एंट्री लेता है वो प्लस, जहाँ से निकले वो माइनस। So it's simple. अभी यहाँ पर करंट कैसे चल रहा है हमें नहीं पता, तो हम ऐसे ले लेते हैं I is equal to two ampere. मान लो क्वेश्चन में ऐसे दिया हुआ है। अभी ऐसे चल रहा है तो ये प्लस, ये माइनस, ये माइनस, ये प्लस, ये प्लस, ये माइनस, बिकॉज करंट ऐसे चल रहा है। मेरा सवाल ये है कि हमें ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड करना है। सो अगर हम ए से स्टार्ट करें तो वी ए, इधर गए तो देखो बच्चा माइनस आ गया तो टेन इंटू टू ट्वेंटी, फिर इधर गए तो प्लस में टू, फिर इधर गए तो फिर माइनस में twenty into two forty is equal to V B. तो ये आपका हो जाएगा वी ए माइनस में V B is equal to चालीस बीस साठ माइनस साठ प्लस दो यानी कि माइनस अट्ठावन यानी कि फिफ्टी एट वोल्टेज। अगर यही ऐसा होता कि वी बी माइनस में वी ए तो answer would be minus fifty eight voltage. ये लीजिए आपका हो गया आंसर। तो ए और बी के बीच का वोल्टेज बोले तो 58, बी और ए के बीच का वोल्टेज बोले तो फिर माइनस में 58, दैट्स इट। तो इस तरीके के हमें क्वेश्चंस करने हैं, लेकिन अब आपके टेक्स्ट बुक में चलते हैं। ये सवाल देखिए, इसमें बिना किसी किरचॉफ रूल के लगाए ही आप आसानी से आंसर दे सकते हैं। चार ओम, चार ओम, सोलह वोल्टेज, एक ओम, एक ओम दिया है। पहला पार्ट क्या बोल रहा है बच्चा कि compute the equivalent resistance of the network. Very easy, ये दोनों पैरेलल में है और पैरेलल में हमेशा याद रखिएगा बच्चा, पैरेलल में रेजिस्टेंस के अंदर we will use multiplication upon addition. तो चार चौके सोलह बटे आठ यानी कि ये टू ओम हो गया, बारह छंग बहत्तर बटे अट्ठारह यानी कि ये चार हो गया, तो ये चार, ये एक पाँच दो सात एक आठ, यानी ओवरऑल जो आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो आपका आठ ओम का है। ठीक, बी पार्ट पर चलते हैं। So obtain the current in each resistor, हर एक रजिस्टर में कितना करंट जाएगा। तो as per the formula I is equal to V by R, अगर मैं इस रेजिस्टेंस से देखूं तो वोल्टेज आई निकालना है ना, so I is equal to क्या, वी बाई आर. वोल्टेज कितना है सोलह, रेजिस्टेंस कितना है आठ, तो टू ओम, टू ओम इस पूरे लूप में से जा रहा है, वही टू ओम यहाँ से जा रहा है तो इसका आंसर हो गया, वही टू ओम लूप में से जा रहा है और यही टू, तो इन दोनों का टू, लेकिन इनका निकालना पड़ेगा। अब ध्यान दीजिए बच्चों, यहाँ से दो एम्पियर करंट आ रहा है, ये रेजिस्टेंस चार का है और ये चार का है, तो करंट इक्वली डिवाइड हो जाएगा, यानी ऊपर वाले से जाएगा वन और नीचे वाले से जाएगा वन। फिर वैसे यहाँ पर बारह और छः है। अब यहाँ पर आपको एक ट्रिक सिखाता हूँ, अगर मुझे छः ओम का रेजिस्टेंस चाहिए तो यहाँ पर है current division rule. Current division rule ये कहता है कि जब दो रेजिस्टेंस पैरेलल में हो तो आप किसी भी एक रेजिस्टेंस का करंट आसानी से निकाल सकते हैं with the trick. What is the trick? Main current. Main current कितनी आ रही लूप में? टू।
into opposite resistance. मुझे छः ओम का चाहिए तो अपोजिट रेजिस्टेंस आपका बारह है, बटे में सम ऑफ द रेजिस्टेंस अट्ठारह, दो नवा अट्ठारह, बारह बटे में नौ मेरा आंसर आ गया। तीन चौके बारह, तीन त्रिका नौ, चार बटे में तीन। अगर नीचे से चार बटे तीन जा रहा है तो ऊपर में से दो तो आ ही रहा था, दो माइनस चार बटे तीन, तीन दूनी छः में से चार गया दो बटे तीन, तो चार बटे तीन प्लस दो बटे तीन यानी छः बटे तीन यानी कि दो। तो आप ये नोट डाउन कर लीजिए, आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो जाएगा। करंट डिवीजन मेथड में अगर मुझे I one चाहिए तो main current into opposite resistance upon sum of resistance, और अगर मुझे आई टू निकालना है so this is going to be main current R one upon R one plus में are to. ठीक है, तो I one चाहिए तो opposite resistance R two, sum of the resistance. I one चाहिए तो फिर opposite resistance sum of the resistance यहाँ पे। So this way we can calculate the current, easy. आगे बढ़ते हैं, चलिए बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ये बहुत ही दमदार क्वेश्चन है। मेन यहाँ पर इक्वेशन है और फिर उन इक्वेशंस का सोल्यूशन है। तो मैं आपको इक्वेशन एक्सप्लेन करता हूँ और फिर उन्हें आप सॉल्व करेंगे और कमेंट करके बताएंगे कि आप आंसर लेकर के आए कि नहीं। प्लीज़ इसे करना ज़रूर। चलो आते हैं बच्चा लोग, करते हैं इस सवाल को। नेटवर्क बना हुआ है यहाँ पर, पहले तो डायरेक्शन समझ लेते हैं। यहाँ देखिए दस वोल्टेज की बैटरी, सारे ब्रांच में से करंट चाहिए, तो इन्होंने किताब ने क्या किया कि यहाँ से मान लिया कि I one current जाए। अब वो डायग्राम दिया हुआ है इन the figure, तो हम उसी का यूज़ कर रहे हैं। फिर ये I one यहाँ पर से डिवाइड हुआ, मान लिया गया कि यहाँ से आई टू जा रहा है। अगर यहाँ से आई टू जा रहा है तो ये वाला hundred percent I one minus में आई टू होगा। पूछो क्यों? क्योंकि ये I one minus I two और ये आई टू दोनों ही आउटगोइंग करंट है इस जंक्शन के लिए। And as per the rule of Kirchhoff current rule, हमें पता होना चाहिए कि अगर इनकमिंग करंट I one है तो आउटगोइंग करंट भी आपका I one होना चाहिए। तो सेट ऐसे किया गया है कि ये प्लस आई टू और ये माइनस आई टू कट जाएगा, तो आपका आंसर क्या होगा, I one के बराबर होगा। ठीक, अभी आई टू इधर जा रहा है, अब यहाँ आके रुक जाते हैं। एक और रूल होता है कि बैटरी के प्लस से जितनी करंट निकलती बैटरी के माइनस में भी उतनी ही आती है। ठीक है, ये I one minus I two इधर इधर आया, इधर आकर के रुका। यहाँ से उन्होंने एक और करंट ले लिया है I three, इधर से एक और करंट ले लिया गया I three. अब देख बच्चा, यहाँ से I three आ रहा है, यहाँ से आई टू आ रहा है, दोनों इनकमिंग है, तो यहाँ से जाएगा कितना, I two plus I three. ये I two plus I three incoming है और ये जा रहा है I one, तो ये क्या हो जाएगा, I two plus I three minus में I one. क्यों? क्योंकि अगर ये हमारा इनकमिंग है, ये भी इनकम नहीं, ये आउटगोइंग है, आउटगोइंग ये दोनों है, तो I one और I two plus I three minus I one को जोड़िए। देखिए इनकमिंग को एक तरफ रखना है, आउटगोइंग को एक तरफ रखना है। तो इनकमिंग कौन है सी पॉइंट के लिए, I two plus I three लिख दो यहाँ पर, ऐसे समझो I two plus I three, और आउटगोइंग भी मेरा फिर I two plus I three होना चाहिए। यहाँ आउटगोइंग कौन है, ये और ये जोड़ूँगा ना तो minus I one plus I one कटेगा तो I two plus I three, यानी बिल्कुल सही है सेटअप। हमेशा सेटअप सही है कि नहीं वो कैसे पता चलता है, incoming is equal to outgoing current. चलो तो ये आ रहा है आपका I two plus I three minus I one, और यहाँ से ये लोग आ रहे थे I one minus I two, तो माइनस आई टू और ये कटेगा तो I three minus में I one भी कट जाएगा। देखो इससे आई I one कटेगा, आई टू से कटेगा, तो ये आपका I three हो गया। अब आप बिल्कुल सही जा रहे हो because battery के इससे भी चल रहा है I three और बैटरी के माइनस में भी क्या आ रहा है I three. अब यहाँ पर आपके पास तीन वेरिएबल है, इसीलिए आपको तीन लूप का यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पर टोटल मिलाकर के चार लूप हैं। कौन कौन सा लूप, एक तो ये वाला लूप हाईलाइट करता हूँ, देखिए एक तो ये वाला लूप है, एक ये वाला लूप है, एक ये वाला लूप है, तीन, और चौथा सबसे बाहर से बाहर चले गए चार लूप। इन चार में से आप कोई भी तीन लूप लीजिए और किरचॉफ का वोल्टेज रूल अप्लाई करिए, you will get the exact answer जो आपको टेक्स्ट बुक में दिया है। बट लूप लेने के कुछ रूल्स हैं जो हम अब यहाँ सीख लेते हैं अच्छे से, ध्यान देना बच्चा। सबसे पहले मैं लूप लेने जा रहा हूँ C B A, C B A C, C B A C, जो आपके टेक्स्ट बुक में भी हो सकता है। आइए तो हम सी से चलते हैं बी की तरफ। देखिए करंट ऐसे चल रहा था, ये प्लस ये माइनस, अपोजिट में चले ना आप, ऐसे आपके चलने का डायरेक्शन फिक्स कर लिया, then do not change. आप सी से बी पे जा रहे हो, I R लगाया तो two I two plus I three. फिर आप ऐसे आए, देखो करंट प्लस से माइनस, इधर से घुसा प्लस, इधर से माइनस, आप ऐसे चल रहे हो तो फिर प्लस की तरफ आए तो forty I two, four I two, ठीक है। फिर आप ऐसे गए माइनस में टेन, फिर आप ऐसे जा रहे हो, सॉरी ये प्लस ये माइनस तो प्लस ही है, तो प्लस में I one into one is equal to वापस आप यहीं पर आ गए सी पर जीरो। तो यहाँ से आपका एक इक्वेशन आएगा in form of I one I two and I three. ऐसे दो और इक्वेशन बनाने हैं। दूसरा हम लेते हैं बच्चा C A D C, C A D C. Sir can I take C D A C? Yes you can take, but do not change. अगर एक बार ले लेते हो वैसा डायरेक्शन तो फिर उसको चेंज मत करना। ऐसा नहीं करना कि यहाँ पर ऐसे चले फिर यहाँ पर ऐसे चल रहे हो, नहीं। अगर आप ऐसे चल रहे हो तो आपको ऐसे ही चलना है, you can not do like this, ऐसे गए फिर ऐसे चले गए, नहीं। फॉलो द सीक्वेंस, सी से ए, ए से डी। तो हम सी से ए पर चलते हैं। तो देखो I one minus I one हुआ, माइनस है ना इसीलिए, फिर प्लस टेन हुआ, बैटरी का बड़ा डंडा आ रहा है, प्लस टेन। फिर आप ऐसे गए तो minus four I one I two, फिर आप ऐसे गए ये प्लस और ये माइनस, तो two I two plus I three minus में I one at the end कहाँ पहुँच गए, वहीं पर zero. This is gonna be your equation number two. ठीक है बच्चा, अब तीसरा इक्वेशन ले लेते हैं। तीसरा कौन सा लेना है, ये वाला ले लो। माइनस से प्लस गए तो प्लस पाँच, पता चला इधर प्लस पाँच, फिर इधर कोई रेजिस्टेंस नहीं है, इधर गए तो माइनस में I two plus I three, two भी साथ में है, just like I R, just like I R. I कितना इतना और आर इतना, माइनस क्यों आ रहा है, क्योंकि हम ऐसे मूव कर रहे हैं, ऐसे लास्ट एंडिंग वो देखना होता है। फिर आप नीचे गए, माइनस आ रहा है टू एंड then this, तो माइनस में two I two plus I three minus में I one, और वापस कहाँ आ गए, इसी पॉइंट पर आ गए, तो इज इक्वल टू क्या हो गया, ज़ीरो। क्या अब आपके पास में तीन वेरिएबल हैं? यस, बट बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं इसको सॉल्व कैसे करें, क्योंकि किताब में भी सॉल्व नहीं किया। अब मैं आपको तरीका बताता हूँ करना क्या है। इस इक्वेशन में से I one को सब्जेक्ट बना लीजिए, बना लिए in the form of I two and I three. इस I one की वैल्यू को यहाँ पुट करिए, ठीक है, तो ये equation I two I three के फॉर्म में हो गया। I repeat, यहाँ से I one subject बनाइए, आई टू I three के फॉर्म में आएगा। यहाँ से I one यहाँ पर रखिए, ये भी आई टू I three के फॉर्म में आएगा। Now this two equation you can solve with the help of कौन सा मेथड, कौन सा मेथड, इसको क्या बोलते थे, two x plus y is equal to zero, तो x plus y equals to two y is equal to four रहता था, तो आप टू से मल्टीप्लाई करते थे। शुक्ला जी इसको कौन सा मेथड बोलते हैं? दो इक्वेशन को सॉल्व करते थे कक्षा दस में, कैसे क्या बोलते थे इसको? X plus y is equal to four और two x plus two y जो मल्टीप्लाई करते थे। नहीं आता? बताइए, मैथ्स पढ़ रहे हैं, बेकार हो तुम, क्या मैथ्स के टीचर बनोगे? नाम बोल रहा हूँ बच्चा लोग, but I hope you can understand कि x plus y is equal to four, two x plus two y, तो आप टू से मल्टीप्लाई करके दोनों को मल्टीप्लाई, बेटा ये पॉलिनोमियल नहीं है, ठीक है, तो you can do it, comment करके बता दो बच्चा लोग क्या होगा। तो ये भी आई टू I three के फॉर्म में आया, ये भी आई टू I three के फॉर्म में आया। यहाँ से आप इसको एलिमिनेशन मेथड याद आ गया मुझे। शुक्ला जी बताइए, मैथ्स के टीचर बनेंगे, दैट तू है तुम्हारे भी शुक्ला जी, बताओ मैथ्स के टीचर बनेगा, दैट दैट बेकार बुड़बक। तो आई टू और I three elimination method से आई टू I three आ जाएगा। आई टू I three की दोनों वैल्यू इस इक्वेशन में रख दोगे तो I one भी आ जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमने किरचॉफ रूल समझ लिया, तो अब हम ये वाला समझेंगे तो हमको समझ पड़ेगा बच्चा कौन सा टॉपिक हमने रखा था। Three point eleven cells in series and parallel, ये इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, आ चुका है एग्जाम में, सो इसे अच्छे से करते हैं। <clears throat> Five marks में आ चुका है ये।
Cells in series and parallel. तो सबसे पहले हम लेते हैं सेल बैटरी। यहाँ पर हमारे पास में एक E1, उसका इंटरनल रेजिस्टेंस है R1। दूसरी बैटरी लिया हमने E2, internal resistance है उसका R2। इसको कनेक्ट किया हमने एक वायर के साथ, दैट इज कैपिटल आर। अब मुझे इसमें से चलने वाला करंट फाइंड करना है। मैं ऐसे ही सोच करके लगा सकता हूँ आई बराबर V by R, E one plus E two कर दूंगा, but there is a perfect method for this, that is Kirchhoff rules. Current के डायरेक्शन को देख के प्लस माइनस करिए, ये माइनस ये प्लस, करंट ऐसे ही चल रहा है, ऐसे चल रहा है, तो ये प्लस ये माइनस ये माइनस ये प्लस ये प्लस ये माइनस, बैटरी का छोटा डंडा माइनस ये प्लस, करंट ऐसे चल रहा है, एंट्री लिया प्लस निकला माइनस प्लस माइनस। अब इसमें हम किरचॉफ रूल लगा रहे हैं तो माइनस से प्लस, माइनस में ई वन, फिर माइनस में I R, फिर देखिए माइनस में I R to, फिर प्लस में ई टू। अच्छा मैंने बैटरी का सिंबल ही उल्टा कर दिया, सॉरी हम बच्चा लोग। ऐसे हो सकता है, क्वेश्चन बन सकता है उल्टा करके, अभी बताते हैं उसका भी लॉजिक। तो प्लस में E two and then we have हो गया माइनस में I R one equals to zero. So I को कॉमन करा, capital R plus R one plus में R two is equal to E one plus E two. So यहाँ से आई बराबर हो जाएगा E one plus E two upon में capital R plus R one plus R two. इसे मैं ऐसा भी कह सकता हूँ E equivalent upon capital R plus R equivalent. ये जो ई इक्विवेलेंट है ये है बच्चा लोग E one plus E two, और जो आर इक्विवेलेंट है वो है आर वन प्लस में are to. ध्यान रहे अगर हम टर्मिनल को चेंज कर देंगे तो यहाँ E one minus E two हो जाएगा। टर्मिनल को चेंज करते ही यहाँ E one minus E two होगा, लेकिन रेजिस्टेंस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा बिकॉज रेजिस्टेंस का टर्मिनल से कोई लेना देना नहीं होता। रेजिस्टेंस इंटरनल प्रॉपर्टी पर डिपेंड करता है, एक्सटर्नल प्रॉपर्टी पर डिपेंड करता है, नेवर डिपेंड्स ऑन टर्मिनल्स का कोई लेना देना। सो अगर सेल्स आपको सीरीज में है तो आप डायरेक्ट ये इक्वेशन लगा सकते हैं, और अगर उस सेल्स के कॉम्बिनेशन को किसी रेजिस्टिव वायर्स के साथ कनेक्ट किया गया है तो आप उसमें से चलने वाले करंट को आप इस मेथड से फाइंड आउट कर सकते हैं। चलो अब हम देखेंगे सेल्स इन पैरेलल, जो कि काफ़ी बड़ा डेरिवेशन होगा बट मजा आएगा। सेल्स इन पैरेलल, तो यहाँ पर हम लेते हैं ये एक battery E one cell internal resistance, दूसरा E two internal resistance R two, और इसे हम कनेक्ट करेंगे capital R amount of resistive wire के साथ।
अब देखिए यहाँ पर लूप, इसे नाम दे देता हूँ ए, इसे नाम दे देता हूँ बी। ये प्लस ये माइनस, करंट यहाँ से जो चल रहा है उसे आप I one कहिए, इस वाले बैटरी से जो चल रहा है आई टू कहिए, दोनों मिलकर के क्या बना रहे हैं I. Incoming outgoing I one plus I two, incoming is equal to outgoing current. तो अब करंट ये ऐसे चल रहा है आई टू प्लस से निकल करके वापस यहाँ से आ रहा है, तो यहाँ से आई टू ही होगा, ये प्लस ये माइनस, और ये आपका I one होगा, ये प्लस और ये माइनस। तो अब हम सबसे पहले यहाँ पर लूप लेकर के किरचॉफ रूल लगाते हैं। तो देखिए बच्चा बहुत ध्यान से, सबसे पहले हम लूप लेने जा रहे हैं ई वन, फिर ए, ई वन से ए, फिर आर, फिर बी और फिर ई वन, मतलब ई वन से स्टार्ट करके वापस ई वन पर आ रहा है। तो माइनस से प्लस गए तो ई वन, फिर माइनस में I R, क्यों? क्योंकि प्लस ये माइनस, करंट ऐसे चला तो प्लस, निकला तो माइनस। उसके बाद हम यहाँ पर गए तो फिर माइनस में I R one equals to क्या हो गया, ज़ीरो। ये आपका I one है। सो बच्चा लोग अगर मैं I one निकालने जाऊँ तो I one मेरा हो गया ई वन माइनस में कैपिटल I R, नहीं आई निकालते हैं। So I is equal to E one minus में I one R one upon में कैपिटल आर, सही है, ई वन फिर माइनस में I R फिर माइनस में आई। जब भी आपको भी ऐसा लगे तो आप एक बार इसको कैलकुलेट कर लिया करिए इस तरीके से। मैं I one निकालूंगा, अब बताता हूँ I one क्यों, क्योंकि I one I to निकालूंगा तो I one plus I two करके I find कर सकता हूँ। सो I one निकालिए। सो I one आपका हो जाएगा ई वन माइनस में I R upon में आर वन अपॉन में R one, this is equation number two. इसी तरीके से आप लिखेंगे फॉर दिस लूप, कौन सा लूप, ई टू ए फिर आर फिर बच्चा लोग बी और वापस ई टू। तो डायरेक्ट कर दो, यहाँ पर देखिए आई टू आई टू चल रहा है तो यही इक्वेशन आएगा, थोड़ा चेंज होगा। तो I two is equal to E two upon R two minus I R upon में are to, ये equation number two. As per the rule of Kirchhoff's current law, Kirchhoff's junction rule, at point A, A point पर we can write incoming current I1 plus I2 is equal to outgoing current. I1 plus I2 is equal to I और I is equal to I1 plus I2, बात तो एक ही है। तो I बराबर, उद्देश्य हमारा I निकालना है, जैसे हमने यहाँ निकाला है I, उसी तरीके से हमें इस, अ, सर्किट से चलने वाली करंट फाइंड करनी है। तो I1 आपका है E1 upon R one minus I R upon R one plus E two upon R two minus I R upon में are to. देखिए आई चाहिए, यहाँ भी आई है, यहाँ भी आई है, इस तरफ लेके आ जाओ तो आई कॉमन, तो one plus R one upon R one plus one upon में are to, दोनों जगह से कैपिटल आर कॉमन कर दिया, is equal to E one upon में R one plus E two upon में are to. यहाँ तक क्लियर? ठीक है। अब मैं आई को सब्जेक्ट बना देता हूँ, तो आई हो जाएगा E one upon R one plus E two upon R two upon में one plus capital R bracket one upon R one plus one upon R two. It's a very unique and very very important equation, you should remember this. I tell you why this is very important. Because cells in parallel में जरूरी नहीं कि दो ही सेल दे, वो तीन सेल दे देगा एग्जामिनर, चार सेल दे देगा। अगर मान लीजिए यहाँ तीन सेल दिया हुआ है और उसमें से पूछा जाए कि इसमें, अ, कैपिटल आर में से कितना करंट फ्लो कर रहा है, तो आपके दिमाग में ये होना चाहिए इक्वेशन कि E one by R one plus E two by R two plus E three by R three plus E four by R four plus dash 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 divided by one plus capital R bracket one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. हाँ, ये एक इक्वेशन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बट अभी ये खत्म नहीं हुआ है, इसके आगे भी एक पॉइंट आएगा। थोड़ा और इसको तोड़ते हैं। देखिए आई बराबर में E one R two plus E two R one upon R one R two upon one plus capital R R one plus R two upon R one R two. सही है ना बच्चा लोग? थोड़ा इसको और तोड़ दीजिए, मैंने एलसीएम लिया बेसिकली, हम्म, एलसीएम लिया गया है। चलिए, तो E one R two plus E two R one upon में capital R R one plus R two plus R one R two. ये आर वन are to से कटेगा और ये यहाँ आ जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन क्यों हुआ? क्योंकि एलसीएम लिया मैंने, यहाँ एलसीएम लोगे तो ये इधर आ जाएगा, नीचे वाला आर वन are to ऊपर से कट जाएगा। अब इस पूरे इक्वेशन को मैं किसी से डिवाइड कर रहा हूँ, ध्यान दीजिए क्यों, अभी पता चलेगा। R one plus R two से इक्वेशन को ऊपर नीचे डिवाइड कर दीजिए, तो जैसे ही आप डिवाइड करेंगे तो E one R two plus E two R one upon R one plus R two divided by R one plus R two कटा तो capital R plus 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 बच्चा R one R two upon में आर वन प्लस are to. ध्यान से देखो मेरे प्यारे बच्चे, तो ये है ना पैरेलल कॉम्बिनेशन का रिजल्ट है, मल्टीप्लिकेशन अपॉन एडिशन। तो can I write this resistance का इक्वेशन का आंसर आर ई क्यू? अगर ये आर ई क्यू है तो ये आपका हुआ E equivalent when the cells are in parallel, just like this equation.
Here E1 plus E2 was E equivalent in case of cells in series, but when your cells are in parallel, then E1 R2 plus E2 R1 upon R1 plus R2 only for two cells, not for three cells. Three cells के लिए आपको इसके अंदर घुसना पड़ेगा और वो पूछा नहीं जाता है। दो सेल्स याद रखिएगा, दो सेल अगर पैरेलल में है तो उनका डायरेक्ट आंसर इससे निकालिए, E one R two plus E two R one upon this. तो दस आपका फाइनल आंसर हो गया ई इक्विवेलेंट अपॉन में capital R plus R equivalent. तो सेल अगर पैरेलल में है तो हमें करंट कैसे निकालते हैं आना चाहिए, सेल अगर सीरीज में है कैसे करंट निकालते हैं वो हमें आना चाहिए। आपके सामने है ये डेरिवेशन, पाँच मार्क्स के पूछे जा चुके हैं बच्चा, इन्हें अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए, अच्छे से लिख लीजिए। पेज नंबर 95 पे ये था। चलो तो अब ये भी हो गया, किरचॉफ रूल भी हमने देख लिया, एग्जाम्पल भी देख लिया, आपके टेक्स्ट बुक का ये एग्जाम्पल भी कर लिया। अब देखते हैं आगे क्या आता है। एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है वो बॉक्स वाला, वो भी कर लेते हैं। वेस्टर्न ब्रिज के बाद this is the last topic of your chapter. Meter bridge and potentiometer जरूर पढ़िएगा जो बच्चे NEET और जेई की तैयारी कर रहे हैं। हमारे प्रचंड बैच की सीरीज़ भी चैनल पर चल रहे हैं बच्चा, प्रचंड बैच फ्री ऑफ कॉस्ट है यूट्यूब पर। पर जो बच्चे पेड बैचेस में ज्वाइन करना चाहते हैं NEET के लिए, वो प्रहार बैच को ज्वाइन करो, मैं ही पढ़ाने वाला हूँ लाइव इंट्रैक्शन के साथ, आपके जो भी डाउट होंगे वो भी क्लियर करते जाएंगे। खैर यहाँ पर बोर्ड्स के लिए आपको किसी बैच को ज्वाइन करने की इतनी एज सच आवश्यकता अभी नहीं है, अगर अभी आप दिल से पढ़ लोगे तो ज़रूरत नहीं पड़ेगा। मेरे सारे पेड बैचेस class 24 application पर आते हैं, सो वो आप एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लो, जरूर डाउनलोड करना बच्चा। चलिए, वेस्टर्न ब्रिज एक नेटवर्क है, साइंटिस्ट के नाम पर से लिया गया है, और ये बिल्कुल काजू कतरी की तरह या पतंग की शेप की तरह दिखता है। आ, कुछ नम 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 नम, चलो यही ले लेते हैं, कोई बात नहीं। देखिए कुछ ऐसा दिखेगा आपको वेस्टर्न ब्रिज नेटवर्क। यहाँ एक रेजिस्टेंस होता है से आर वन, यहाँ एक रेजिस्टेंस होता है से are to, यहाँ एक रेजिस्टेंस होता है से आर थ्री, यहाँ एक रेजिस्टेंस होता है से आर फोर, यहाँ पर लगा होता है एक गैल्वेनोमीटर ढिचकियाँ, और ये कनेक्टेड होता है इस तरह से किसी एक बैटरी के साथ, पोटेंशियल डिफरेंस के साथ। ठीक है, अब बच्चा यहाँ से जो भी करंट चलती है वो यहाँ आकर के डिवाइड हो जाती है, यहाँ से जाएगी I one, यहाँ से जाएगी आई टू, फिर ये करंट यहाँ जाके रुक जाएगी, आगे जा सकती है, कुछ यहाँ जा सकती है, ये करंट भी यहाँ जाके रुक जाएगी, कुछ यहाँ जा सकती है, कुछ यहाँ जा सकती है। लेकिन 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 अगर करंट इसमें से चलता तो गैल्वेनोमीटर की सुई कुछ डिफ्लेक्शन देती, लेकिन प्रैक्टिकली देखा गया कि अरेंजमेंट ऑफ रेजिस्टेंस कुछ इस तरह से किए गए थे कि गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन ही नहीं दिया। गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन तभी नहीं देगा जब यहाँ का वोल्टेज और यहाँ का वोल्टेज सेम होगा।
क्योंकि वोल्टेज का डिफरेंस ही नहीं है तो करंट चलेगा ही नहीं। करंट क्यों चलता है? बिकॉज ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से। तो ऐसे नेटवर्क को बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज कहा जाता है। अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज आपके कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाएंगे हंड्रेड परसेंट, उनके लेक्चर्स भी डाले गए हैं चैनल पे, आप खाली सर्च करिएगा अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज को कैसे सॉल्व करते हैं by SSP sir, you will get my videos सारे के सारे, NEET के लिए भी, जेईई मेंस के लिए भी। खैर अभी हम वापस आते हैं, टेक्स्ट बुक के हिसाब से चलते हैं। तो आपको ये लिखना है, as shown in the diagram we have four resistors and there is a galvanometer between the two points and, uh, the voltage difference remains same. Sorry, the voltage at the two ends, यहाँ A और B नाम दे देना, that's why there will be no current, the galvanometer is not showing any deflection. तो अब मुझे रिलेशन निकालना है इनके बीच में, तो हम क्या करेंगे, हम चलेंगे अब हमारे रूल्स के हिसाब से। इसका नाम दे देते हैं A, ये B, ये C पॉइंट और ये D। तो हम चलते हैं, लगाते हैं किरचॉफ्स का वोल्टेज रूल। तो चलते हैं पहले A B C A में, A B C and then A। तो A से B की तरफ जा रहे हैं, तो देखो ये प्लस ये माइनस, करंट ऐसे चल रहा है, तो माइनस में I one are one. फिर आप ऐसे आए, यहाँ पर तो कोई रेजिस्टेंस है नहीं, करंट ऐसे चल रहा था, आप इधर गए तो प्लस, प्लस में I two R three equals to zero. तो I one upon में I two is equal to बच्चा आर थ्री अपॉन में R one. This is equation number one. दूसरा लूप लीजिए, B D C B, B D C B. तो जब आप बी डी सी और बी में चलेंगे तो देखो यहाँ से, अच्छा ये करंट डिवाइड नहीं हुआ इसीलिए करंट डायरेक्टली ऐसे चला गया I one, और फिर ऐसे ही आई टू यहाँ से चला गया, ये प्लस और माइनस, और फिर ये दोनों मिलके यहाँ पे आई बना दिया as per the Kirchhoff current rule. तो ये करंट डिवाइड ही नहीं हुआ, डायरेक्ट यहाँ चला गया है, करंट डिवाइड ही नहीं हुआ, डायरेक्ट यहाँ चला गया। ओके, सो माइनस में I one are to, फिर इधर आए तो प्लस में I two R four is equal to zero, यानी यहाँ से निकल के आया I one by I two is equal to R four upon में R two. This is equation number two. इनका एल एच एस सेम है तो आर एच एस भी सेम होगा। R three by R one कह दीजिए, R four by R two कह दीजिए, या R one upon R two is equal to R three by R four कह दीजिए। तो व्हीटस्टोन ब्रिज एक बेसिकली नेटवर्क होता है, एक एक्सपेरिमेंट होता है जिसमें चार रेजिस्टेंस में से तीन की वैल्यू हमें पता होती है, एक निकालना होता है। तो तीन की वैल्यू पता होगी, चौथे को इसमें रख के आंसर निकाल ही लोगे ना। बट व्हीटस्टोन ब्रिज भी दो तरीके के होते हैं, एक बैलेंस्ड और दूसरा अनबैलेंस्ड। आपके एनसीईआरटी में जो अभी का सिलेबस है उसमें सिर्फ बैलेंस्ड है, तो हमने बैलेंस की चर्चा कर ली। बैलेंस की खास बात ये होती है कि वोल्टेज का डिफरेंस रिमेन्स सेम, और अगर वोल्टेज का difference remains same so no current will pass through the galvanometer, deflection zero है, राइट। अगर डिफ्लेक्शन आपका जीरो है तो ये सिचुएशन आएगा कि ऊपर के दोनों रेजिस्टेंस और नीचे के दोनों रेजिस्टेंस को सेम कर दीजिए। अब बोलेंगे sir R three by R one था, आर वन को नीचे भेजो, आर फोर को यहाँ भेजो, बात एक ही। तो ये हो गया आपका बच्चा लोग व्हीटस्टोन ब्रिज नेटवर्क।
चलिए एक सवाल आप लोगों का यहाँ पर है, इसे भी करते हैं। That is again based on Kirchhoff rule. तो हमें लूप दिए गए हैं, हम इसको किरचॉफ के वोल्टेज रूल से सॉल्व करेंगे। तो देखो, the four arms of Wheatstone bridge have the following resistance 100, 10, 5 and D A 60। अच्छा, रेजिस्टेंस की वैल्यू दी है। अ गैल्वेनोमीटर ऑफ 15 ओम के जगह पर वॉट लिखा गया, I think 15। Resistance is connected across B D. अच्छा, गैल्वेनोमीटर का भी रेजिस्टेंस है 15 ohm. Calculate the current through the galvanometer when a potential difference of 10 voltage maintained across AC. यहाँ 10 वोल्टेज अगर एसी के अक्रॉस रखा गया तो गैल्वेनोमीटर से मिलने वाली करंट बताओ। मेन चीज़ यहाँ पे बच्चा किरचॉफ का रूल ही है, ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले करंट के डायरेक्शन को पकड़ते हैं। यहाँ से करंट I चल रहा है, ये करंट आके यहाँ डिवाइड होगा I one और आई टू के फॉर्म में। फिर गैल्वेनोमीटर से चलने वाले करंट को आई जी मान लीजिए, यहाँ से I one चल रहा है तो ये आपका बेसिकली हो जाएगा I one minus में आई जी। ऐसा क्यों? क्योंकि दोनों ही आउटगोइंग करंट है, see both are are the outgoing current. तो आई जी आई जी कटेगा तो I one के बराबर ही है। फिर ये आई जी इनकमिंग है, आई टू इनकमिंग है, तो यहाँ से चला जाएगा तो ये आपका आई टू प्लस में आई जी हो जाएगा। दोनों मिलेंगे तो आई जी आई जी कटेगा, आई के बराबर ही होगा, which is I one plus I two. यहाँ से आ रहा था ना इनकमिंग आई बराबर I one plus I two, ठीक है। तो हमारे पास तीन चार लूप है यार, एक तो ये है, एक तो ये है, एक ये वाला लूप भी है और एक ये पूरा आउटर या तो फिर ये इनर लूप। तो ये मैं आप पे ऊपर छोड़ रहा हूँ बच्चा, आप यहाँ पर किरचॉफ रूल लगाइए और आंसर लेकर के आइए, बिल्कुल किरचॉफ रूल के जैसा ही है, ठीक है। तो आप इसे करके कमेंट में आंसर जरूर पिन करें। अब मैं ज़रा देखना चाहूँगा, ये तो आपका पूरा टेक्स्ट बुक हो चुका है, एक और क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि मिसिंग है, आपके सिलेबस में दिया है, मुझे याद आ रहा है, टेक्स्ट बुक में चलते हैं। वेल, पूरा हो चुका है आपका, बट एक क्वेश्चन हमें ऐसा लग रहा है कि छूटा हुआ है एग्जाम्पल में। हाँ ये रहा, that is example number 3.5। Yes, a very unique example 3.5। तो देखिए ध्यान से, यहाँ पर 10 वोल्टेज की बैटरी है, एक एक ओम का रेजिस्टेंस है। Determine the equivalent resistance of network and the current along each edge of the cube. तो ए और सी डैश के बीच में आपको ओवरऑल वोल्टेज निकाल, रेजिस्टेंस निकालना है। इसको हम स्लाइड पर करते हैं, आइए। Resistance example 3.5, resistance of cube.
वैसे कॉम्बिनेशन ऑफ रजिस्टर इस चैप्टर में नहीं है, लेकिन ये एग्जाम्पल दिया गया है, बट बड़े प्यारे क्वेश्चन होते हैं। इसका एक ट्रिक बताऊंगा, वो भी याद रखना। उस ट्रिक से आपको कोई भी बड़ी बड़ी चीज़ बहुत आसान लगेगी। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बनाते हैं क्यूब। चलिए ये बना दिया हमने cube, cube, cube and then cube. हर जगह पर लेते हैं बच्चा लोग रेजिस्टेंस। टिचकियाँ टिचकियाँ, सारे रेजिस्टेंस वन वन ओम के हैं। I am keeping it as one. Resistance, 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 R, R and R. अब यहाँ पर बोल रहा है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताओ दो पॉइंट के बीच में, इसके और इसके बीच में। तो इसके करने के तरीके क्या हैं, ध्यान से सुनना। जिसके बीच में बोला गया वहाँ पर एक बैटरी इमेजिन करिए अपनी मर्जी से, उस बैटरी की कितनी भी वैल्यू आप ले सकते हैं, हमने वी लिया। अपनी मर्जी से यहाँ से कितना भी करंट ले सकते हैं। मैं थ्री आई ले रहा हूँ सरलता के लिए, आपके टेक्स्ट बुक में भी थ्री आई दिया है। आप चाहो तो सिक्स आई लेके करो, चलो सिक्स आई लेके करते हैं। आप चाहो तो नाइन आई लेके करो। मैं कहता हूँ दुनिया का कोई भी वैल्यू यहाँ से ले सकते हो, आपका आंसर गलत नहीं होगा। शर्त बस इतनी है, लॉजिक परफेक्ट रखिएगा। When your logic is perfect, you will always get the correct answer. So ये जो six I value of current है तीन हिस्सों में टूटेगा। यहाँ से जाएगा टू आई, यहाँ से जाएगा टू आई और यहाँ से जाएगा टू आई। फिर देख बच्चा, ये टू आई यहाँ पर से डिवाइड होगा दो रास्तों में, यहाँ से जाएगा आई और ये वाला होगा आई। ये टू आई भी डिवाइड होगा, again here it is I and this is I. ये टू आई भी डिवाइड होगा, ये आई एंड then आई। ध्यान दिए आप, ये टू आई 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 में डिवाइड हुआ। Now look at this, I is incoming, I is incoming, it becomes two I. Now <clears throat> here I is coming, I is coming, this becomes 2i. Here I is coming, I is coming, becomes 2i. So 2i, 2i, 2i तीनों मिलकर के फिर से क्या बना देंगे, सिक्स आई। इसीलिए मैं कह रहा हूँ अगर आप यहाँ से कुछ भी करंट लोगे तो डिस्ट्रीब्यूशन करंट का इस तरीके से करो कि बाहर भी सिक्स आई निकले, will get the same answer, your answer remain same. अब क्या करेंगे हम, आउटर वाले लूप पर किरचॉफ रूल लगाएंगे यहाँ से, ये ऐसे। Now we are going to fix the Kirchhoff's voltage rule. तो माइनस से प्लस की तरफ गए तो वी, फिर इधर गए तो देखो माइनस में टू आई आर, उसके बाद आप इधर गए तो माइनस में आई आर, फिर इधर गए तो माइनस में टू आई आर, और पूरा घूम के वापस आ गए तो ज़ीरो। तो वी बराबर में कितना हो गया, दो दो चार एक five, five I R. Equation number one. Just imagine कि यहाँ से लेके यहाँ तक का इस पूरे क्यूब का resistance across this two point, if it was R equivalent, तो according to Ohm's law, V voltage, current आपका सिक्स आई और रेजिस्टेंस आपका ये होता V बराबर आई आर। मैं फिर से क्या बोल रहा हूँ सुनिए ध्यान से। इन दोनों के बीच में भाई ओवरऑल जो रेजिस्टेंस है अगर वो आर इक्विवेलेंट है तो वोल्टेज इतना है, करंट इतना है, रेजिस्टेंस आपका आर इक्विवेलेंट है, तो V is equal to I R. अब ये भी इक्वेशन वन और ये इक्वेशन टू का L H S L H S same है, तो आप कंपेयर करेंगे फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, तो देखिए आई से आई कट गया, so R equivalent is going to be five R by six. इसे टेक्स्ट बुक में आर की वैल्यू वन रख दीजिए, you will get five by six. But ये जो था ना ये बॉडी डायगोनल के क्रॉस था, इसके यहाँ पर भी लगा सकते हैं और इसके यहाँ पर भी लगाया जा सकता है। ये तो मैक्सिमम डायगोनल है। तीन अलग अलग केस है, एक है बॉडी डायगोनल, एक है एज और एक है फेस डायगोनल। इसका एक मैंने बहुत अच्छा ट्रिक दिया है, चलिए सर्च करिए आप यूट्यूब के सर्च बॉक्स में, रेजिस्टेंस ऑफ क्यूब फाइंड करने का शॉर्टकट तरीका, you will get that video. ठीक है, खैर बोर्ड में आएगा तो आपको शॉर्टकट नहीं लगा सकते, आपको यही रूल्स के साथ जाना है। तो अब होता है बच्चा यहाँ पर आपका पूरा चैप्टर दी एंड, चैप्टर थ्री आपका दी एंड हो चुका है। अब आता है चैप्टर थ्री के एक्सरसाइज का सॉल्यूशन, जो हम अगले वीडियो में आपको प्रोवाइड करेंगे। एक्सरसाइज का पूरा सॉल्यूशन आपको कमेंट में पिन मिलेगा। ये मैं चैलेंज के साथ कहूँगा बच्चा, इससे बेहतर आपको यूट्यूब पर अभी कहीं नहीं मिलेगा। आपको यूट्यूब पर लोग बकैती करते हुए दिखेंगे, लेकिन इस चैनल पर आपको फिजिक्स का पूरा कंटेंट, मस्त कंटेंट मिलेगा। सो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। एंड मेरे फ्यूचर में पेड बैचेस अगर आते भी हैं तो बहुत ही मिनिमम चार्जेस होंगे, and you will get my paid batches on only on class 24 application. It's very easy to download, it's very easy to find. Google Play Store open करिए, क्लास 24 सर्च करिए। आपको NEET की प्रिपरेशन करनी है, आपको बोर्ड्स की प्रिपरेशन करनी है, sachin sir ही पढ़ाएंगे, आप क्लास 24 को डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच बच्चा। T T S every Tuesday, Thursday and Saturday we are uploading the class twelfth C B S E board, and बाकी के जो बचते हैं दिन मंडे, वेडनेसडे एंड फ्राइडे, वहाँ पर आपको मिलता है NEET का क्लास। तो आप इन्हें जरूर देखिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much for watching the video. See you all in the next class. Till then do whatever you want to do man, but don't trouble your mom. Take care, love you all, bye bye, जय हिंद।